सभी को नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं इन्वायरमेंट का ट्रेंड एनालिसिस, साथ में एक साल का जो इन्वायरमेंट में जो चीज़ें चर्चा में रही है उसके बारे में चर्चा करेंगे। और ये पीडीएफ बहुत शानदार बनी है आज की। आप ये मान सकते हो कि ट्रेंड एनालिसिस और थीम एनालिसिस के साथ में आपको इसमें मिलने वाला है एक साल का जो करंट अफेयर है, विशेषकर द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस जैसे मैं आपको पढ़ाता हूँ यूट्यूब पर। और मैंने देखा है कि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। और ये लगभग 200 पेज की पीडीएफ फाइल आज बनी है, लेकिन इसको आप जब पढ़ोगे ना तो एक दो घंटे के अंदर ही आप पढ़ लोगे। ये मतलब ऐसा नहीं है कि आपको पढ़ने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे अच्छे जो नए नए टॉपिक चर्चा में रहे हैं, चाहे जीव जंतुओं के रहे हैं या इन्वायरमेंट के बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है या कोई ना कोई कन्वेंशन होता रहा है। तो ये पीडीएफ जैसे आप देख सकते हो बहुत ही शानदार बनी है, जैसे हमारी जो मैपिंग की बनी है उससे वैसी ही बनी है। और इससे पहले जैसे हम पढ़ चुके हैं मैपिंग और एग्रीकल्चर इसमें पढ़ चुके हैं, तो वो दो वीडियो भी आप देख लेना अपनी प्लेलिस्ट में जाकर, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे करके 200 पेज की पीडीएफ आप देख सकते हो, ठीक है। पढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं आपको और भी देता हूँ ताकि आपका मज़ा आए वीडियो देखने में, ठीक है। तो ऊपर चलते हैं, पहले टॉपिक से हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए कि देखो अभी भी है ना, आप साथ में पीवाईक्यू देखते रहना। पीवाईक्यू का जो रोल होता है ना उससे बड़े बढ़िया कुछ नहीं होता है। और Prelims निकालने के लिए मेरा ये मानना है कि पीवाईक्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब ये कंटेंट तैयार करता हूँ ना तो इसको तैयार करते हुए मुझे पाँच से दस घंटे लग जाते हैं कभी कभी। आज जैसे सुबह से शाम हो गई इसको बनाने में, पीडीएफ बनाने में। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को लाइक करा करो <laughs> ठीक है, क्योंकि बहुत अच्छा इसमें एफर्ट लगता है, टाइम लगता है। और मेरी अंगुलियां घस गई है <laughs> इसको बनाते बनाते कि कीबोर्ड पे अंगुलियां टाइप करते करते, कॉपी पेस्ट करते करते इतना एफर्ट लगा इसमें। तो आपको लाइक करने में मुझे लगता है कोई शर्म आनी नहीं चाहिए। सामने लाइक का बटन है, क्यों आलसी कर रहे हो, आराम से लाइक करो। और सबसे अच्छी बात है अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करोगे तो ऐसा अच्छा कंटेंट मैं आपके लिए हमेशा लाता रहूँगा, क्योंकि एक मोटिवेशन मिलता है कि यार वीडियो में व्यूज आए, लोगों ने देखा है, अप्रिशिएट किया है, उसका फ़र्क पड़ता है। अदरवाइज आप जानते हो कि इतना बड़ा वीडियो बनाने में और नोट्स बनाने में कितना टाइम लगता है, ठीक है। तो आते हैं अपने मूल थीम पर सबसे ऊपर। और ये हमने क्या किया है कि जैसे सी सेट में भी English medium में लॉन्च कर दिया है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्यार देखने को मिल रहा है। और अपने जो टेन ईयर अभी तक आपने नहीं देखे हैं पी वाई क्यू के, क्योंकि बहुत ही शानदार बने हैं ये, जरूर देखना। ये लिंक जो मिलेगा आपको पीडीएफ पर, वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना, वहाँ पे भी मिल जाएगा। या जैसे आपको पीडीएफ मिलेगी तो इस लिंक पर आप क्या करोगे, क्लिक करना, आपको जो है लिंक मिल जाएगा अपने पी वाई क्यू का। तो पहले शुरू करते हैं 2022 के क्वेश्चनों से कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। जैसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखना आप, फोर्टी वन क्वेश्चन आप देखना यहाँ पे कि जलवायु कार्रवाई ट्रैकर, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर जो विभिन्न देशों के उत्सर्जन अपचयन के लिए दिए गए वचनों की निगरानी करता है। तो इसका मतलब क्या, थीम में हम देखते हैं कि चार पांच थीम निकल कर आएगी। वो वीडियो जब खत्म होगा तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आपकी पढ़ाई का तरीका क्या होना चाहिए।
थीम एनालिसिस करना इसलिए जरूरी है कि थीम से क्वेश्चन बनते हैं। आप ऐसा मान सकते हो कि ये UPSC का एक कोर एरिया है, ठीक है, कोर एरिया है, यानी थीम एनालिसिस आप कर लेते हो तो आपकी प्री और मेंस का सिलेबस आसान हो जाएगा आपके लिए कवर करना, क्योंकि हर साल थीम से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। यदि आप ऐसा एनालिसिस करते हो टाइम टू टाइम तो उसका फायदा मिलता है। और मैं तो कंटिन्यू वही चीज़ें पकड़ के रखता हूँ कि UPSC का सिलेबस और पीवाईक्यू हम पकड़ के रखते हैं और अपना सिलेबस कवर करते हैं, और बहुत आसानी से कम समय में अपना सिलेबस कवर कर सकते हैं। तो ये जैसे किस कैटेगरी में, ये कोई भी कन्वेंशन हो रहा है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई संस्था है, रिपोर्ट है, उसके हिसाब से आता है। आंसर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि ये तो पहले ही मैं पीवाईक्यू में काफ़ी करवा चुका हूँ, अच्छे तरीके से करवा चुका हूँ। लेकिन हम क्या करेंगे, हम थीम को पकड़ेंगे, उस पर चर्चा करेंगे और साथ में क्या करेंगे, नया उसमें क्या है। जैसे इस साल कन्वेंशन की इनकी बात करें तो इसमें जैसे उस थीम को हमने देखा तो नया इसमें आया, जैसे भारत का जैसे नया जैव विविधता कोष है, इस पर भारत इस पर जोर दे रहा है। जैसे हाल ही में जैसे आप इसको देख सकते हो, ये कन्वेंशन जो होते हैं ना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, चाहे जैव विविधता के कन्वेंशन हो या कोई पॉल्यूशन का या क्लाइमेट को लेकर कोई कन्वेंशन चर्चा में है तो आपको जरूर देखना चाहिए। तो यहाँ पे जैसे कोप जो 15 है, जैव विविधता जो सम्मेलन है, अभी कहाँ पे हुआ था ये, दिसंबर 2022 में मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था। तो इससे क्या क्या निकल के आया, क्या आउटकम, एक तो ये इंपॉर्टेंट हो गया कि कब और कहाँ हुआ, ठीक है, और उसे क्या निकल कर आया, तो वो भी सा, सारी डिटेल इसमें दे दी गई है कि जैसे भारत ने कनाडा के मॉन्ट्रियल में संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन में कहा है कि विकासशील देशों को जैव विविधता के नुकसान को रोकने और कम करने के लिए 2020 के बाद के नए के बाद वैश्विक ढांचे को सफलतापूर्वक लागू करने के लिए एक नया जो कोष की बात की जाती है, फंड की बात की जाती है, हमेशा ध्यान रखना। आप चाहे कोप 27 देखा आपने, जो जलवायु का है हमारा कोप कोप 27 कहाँ पे हुआ पता होना चाहिए आपको, ये शर्म अल शेख में हुआ था। तो ये अलग है, याद रखना, जैव विविधता वाले अलग है। कभी कभी तो सामान्य आ जाते हैं कि मॉन्ट्रियल जो है वो किससे जुड़ा हुआ है, ऐसे भी क्वेश्चन चर्चा में रह जाते हैं। तो ये करंट अफेयर भी हम साथ में देखेंगे। तो जैसे आपको ये जरूर देखना चाहिए, इस साल ये ग्लोबल जो इन्वायरमेंट फैसिलिटी है ना काफ़ी चर्चा में रहा है, जो मरुस्थलीकरण रोकने से लेकर कई सारी चीज़ों के साथ जुड़ा हुआ है। याद रखना इसको, जो ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी है वो कई सारी चीज़ों को क्या करता है, फंड करता है, इसको भी हम आगे देख लेंगे, ठीक है। और जैसे जैव विविधता अभी अभी समय की हम बात करें, इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो जो पृथ्वी फेस्ट सम्मेलन हुआ था वहाँ से ये मामला निकल कर आया था। उसके बाद में कंटिन्यू इसमें सम्मेलन हो रहे हैं कि जैसे इसमें कितने सदस्य हैं, 196 सदस्य इसमें घटते बढ़ते रहते हैं, लेकिन अभी जो अपने पास चीज़ें हैं उसके हिसाब से एक सौ अड़सठ देशों ने इस पर हस्ताक्षर किया है। और ये मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है जो उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ से लागू हुई थी। तो ये आपने देखा ना कि जैव विविधता कन्वेंशन, हम थीम पकड़ के रखेंगे, चार पांच थीम मोटी मोटी है। एक तो कन्वेंशन और ऑर्गेनाइजेशन की, एक बहुत सारे जीव जो जंतु होते हैं, चाहे आप ये मान सकते हो कि उनकी आईसीएन कैटेगरी कौन सी है, या जो नए जीव मिले हैं भारत में, भारत के किस क्षेत्र में नए नए जीव मिले, चाहे आप तितली की प्रजाति मानो या कोई कछुआ की या केंकड़ा, चींटी, इनकी प्रजाति, काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से पहले आए हैं, तो वो भी हमें पकड़ के रखना है। साथ में जैसे भारत की कौन से नेशनल पार्क है, बायोस्फीयर रिजर्व है, वो चर्चा में रहे। तो आप इन्वायरमेंट के टॉपिक की पांच सात ये थीम पकड़ के रखते हो ना, तो इन्वायरमेंट का जो टॉपिक है इजीली आप कवर कर लोगे। तो ये मैं मानता हूँ कि सीबीडी वाला ये देख लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में मैंने स्टैटिक पार्ट और करंट में जो चीज़ें चर्चा में रही है दोनों ऐड कर दी है। एक दो बार आप रीडिंग करोगे इसका तो आपको यहाँ से बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है।
ठीक है। तो यहाँ से हमने देखा, बाकी ज़्यादा डिटेल में इसमें बताऊंगा नहीं, ठीक है, आप देख लेना। अच्छा, इसका उद्देश्य क्या था वो यहाँ पे देख लेना, इसका क्या क्या उद्देश्य है। और जो सी बी डी का सचिवालय कहाँ पे, मॉन्ट्रियल कनाडा में है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। और बाकी बहुत सारी चीज़ें इसमें, जैसे कार्ट कार्टाजेना जो प्रोटोकॉल हुआ था वो भी इसके साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके अलावा जैसे इसकी बात करें, वैश्विक पर्यावरण सुविधा की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैश्विक पर्यावरण सुविधा क्या है, बहुपक्षीय वित्तीय एजेंसी, यानी कई मतलब एक तरह से कह सकते हो कन्वेंशन को ये क्या करता है, आर्थिक रूप से मदद करता है। और गरीब देशों को क्या करता है, पर्यावरणीय जो गतिविधियां होती है उसमें धन मुहैया कराता है। बहुत ही मैं इसको मानता हूँ वेरी मोस्ट, क्योंकि इस साल ये काफ़ी चर्चा में रहा है, तो ये फिर से इसका क्वेश्चन बन सकता है। पहले भी इसका क्वेश्चन बना था लेकिन इस बार दोबारा बन सकता है। इसकी स्थापना कब हुई थी, अक्टूबर नाइनटीन नाइन्टी वन में हुई थी। और ये क्या करता है, विश्व बैंक के साथ एक पायलट कार्यक्रम के रूप में वैश्विक पर्यावरण की सुरक्षा और पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ाया बढ़ावा देने में मदद करता है। आप कह सकते हो विश्व बैंक एक तरह से ट्रस्टी इसका है, ठीक है। और इसके अलावा जैसे सी बी ये जो है अपना जो ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी है, ये किसको वित्तीय रूप से सहायता प्रदान करता है, तो यहाँ पे देखना पांच है टोटल। ये एक तो हो गया कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी यानी सीबीडी, इसके अलावा जैसे एक यूएनएफसीसी और एक हो गया अपना डेजर्टिफिकेशन का, और स्टॉकहोम कन्वेंशन हो गया, और इसके अलावा जैसे जो है पारा से संबंधित मिनीमाता कन्वेंशन, ये पकड़ के रखना आप, एकदम ईजिली पकड़ के रखना। 2014 में देखो एक क्वेश्चन आया भी था, भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी का क्वेश्चन ऑलरेडी 2014 में आ चुका है। तो इस साल चर्चा में रहा है, इसलिए हमारी ये आ, कह सकते हो कि आप आपको जरूर इसको कवर करना चाहिए। ऐसा ही मतलब नहीं होना चाहिए कि आपने इसको बिल्कुल छोड़ दिया, स्किप कर दिया। तो जैसे क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, क्वेश्चन का पैटर्न ये क्या कहता है, कन्वेंशन या जो भी नई चीज़ें आ रही है क्लाइमेट को लेकर वो आपको देखनी चाहिए। तो इसके अंदर हमारा पहला जो टॉपिक कवर हुआ कि ये चर्चा में रहा था, इसको हमें जरूर देखना चाहिए। सीबीडी की बात कर लो, चाहे आप ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी की बात करो, दोनों को आपको जरूर कवर करके आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जैसे बहुत सारी और भी चीज़ें हैं कि भारत के अंदर आप कह सकते हो कि भारत में इन्वायरमेंट को लेकर क्या क्या इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, वो भी थीम के अंदर आते हैं। जैसे ये सेकंड वाला टॉपिक हम देखते हैं, बिल्डिंग क्लाइमेट ये रेजिलियंस कलेक्टिविटी का है। और जैसे अभी हमने देखा कि जो कोप 27 कहाँ पे हुआ था, किसका, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन कहाँ पे हुआ था, ये जरूर कवर करके जाना। कोप 27 में जो जो चीज़ें आई थी, जैसे आप अभी क्या कर रहे हो, आप विजन 365 पढ़ रहे हो या दृष्टि की आप जो भी पढ़ रहे हो, आप जहां पे भी आपको कंटेंट मिलता है, आप ऑलरेडी मुझे पता है करंट अफेयर कवर कर रहे हो, तो उसके अंदर कोप 27 का पूरे सारे पक्ष देख के जाना। यहाँ पे छोटे छोटे पक्ष मैंने भी रखे, लेकिन आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इनको आप देख के जरूर जाओगे। तो अभी जैसे शर्म अल शेख मिस्र में जो आयोजित हुआ था अपना कोप 27, इसमें क्या हुआ था, भारत ने भी अपनी दीर्घकालिक जलवायु कार्य योजना का अनावरण किया था। और उसके अंदर जैसे टाइटल की हम बात करें, long term low carbon development strategy, आपने देखा किस प्रकार भारत 2070 तक अपने टारगेट लेगा, 2050 तक भारत ने किस प्रकार अपने टारगेट रखे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर या क्लीन एनर्जी को लेकर कई सारे टारगेट यहाँ पे रखे हैं, ठीक है। इसमें हम नेट जीरो जो कार्बन इमिशन है वो हासिल करेंगे। तो इसमें बहुत सारे भारत के पक्ष रखे हैं उन्होंने कि जैसे जलवायु लचीला शहर की बात करें, ऐसे टॉपिक बहुत सारे आते हैं कि कैसे हम क्या करेंगे, अनुकूल और अडेप्शन और रिसोर्सेज एफिशिएंसी पर कार्य करेंगे, तो उसको लेकर बहुत सारी चीज़ें इसमें मैंने बता दी है। जैसे आवास और शहरी मंत्रालय इसमें क्या कर रहा है, और भी कई सारे इनिशिएटिव है वो उसके अंदर जोड़ दिए गए हैं। थोड़ा सा आप रीडिंग करना, मैं आपको और भी देता हूँ क्योंकि 200 पेज की फाइल को यदि मैं पूरा पढ़ने बैठा बैठूंगा ना तो इसको 5-10 घंटे लग जाएंगे, और हम चाहते हैं कि आपका टाइम खराब ना करें। मैं आपको बेसिक चीज़ें बता दूं, एक डायरेक्शन आपको प्रदान करूं ताकि आप पीडीएफ इसको आराम से ढंग से पढ़ लो, ठीक है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होगी उनको हम पढ़ते चलेंगे, चर्चा करेंगे उन पर। जैसे इसके अंदर बहुत सारे हैं, जैसे अर्बन सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट फ्रेमवर्क है, इसके बारे में पूछा जा सकता है कि जो ये क्या है, किसका है। जैसे यूएन हैबिटाट का आपने कभी देखा होगा कि इसको हम देख सकते हैं, जो अर्बन सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट फ्रेमवर्क है ये क्या है, ये एक तरह से आप कह सकते हो कि जो शहर है, मतलब शहरों का एक क्वेश्चन आया था पहले भी, ऐसे जो ऐसे आवास है या शहरी वाले क्षेत्रों को लेकर हैबिटाट का लेकर क्वेश्चन आ चुका है। तो जो ये है sustainable cities integrated approach pilot जो है, ये किसके अंडर में इंप्लीमेंट किया जा रहा है, United Nation Industrial Development Organisation and UN Habitat. ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए कि किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है। इससे आप जानते हो कि शहरों का हम हमें क्या करना है, सतत समावेशी विकास करना है, ऐसी नई नई चीज़ें शामिल करनी है। जो विकासशील राष्ट्र गरीब देश है उनको कहीं ना कहीं फंडिंग की बात आती है, टेक्नोलॉजी की बात आती है, वो इसके माध्यम से दी जा सकती है, ठीक है। तो ये यूएन हैबिटाट का एक मतलब कह सकते हो समर्थन प्रदान करता है, और इसके माध्यम से क्या करता है, बहुत सारे डाटा शेयर किए जाते हैं, ठीक है, ताकि आने वाले वक्त में हम ग्रीन हाउस गैस को भी कम कर सकें और कैसे हम एक व्यापक दृष्टिकोण अपना सकते हैं जिसमें कई सारे जो पक्ष है बहुआयामी दृष्टिकोण से इनको शामिल कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपके काम आ सकती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो इसमें यह भी पता होना चाहिए जैसे जो एस डी जी लक्ष्य 11 कौन सा है और यूएन हैबिटाट के बारे में, जैसे ये ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि एक थीम ये बनता है कि आपको जितने भी अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय जो ऑर्गेनाइजेशन है जो इन्वायरमेंट को लेकर काम करते हैं, जो भी कन्वेंशन है, उनको आपको कवर करना चाहिए। तो यहाँ पर देखना आप, जो यूएन हैबिटाट है उसकी स्थापना कब हुई थी, 1977 में हुई थी, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है, नैरोबी केन्या में है। और ये क्या क्या काम करता है, मानव बस्ती और शहरी विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र का कार्यक्रम है। देखो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए, ये आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। ऐसे क्वेश्चन लगातार आप देखोगे कि जैसे फिर से 42 क्वेश्चन देखना 2022 के अंदर, ये भी एक कहीं ना कहीं जलवायु जो क्लाइमेट ग्रुप है उनको लेकर आया था, या क्या क्या इसमें हो रहा है उसको लेकर आया था। जो भी हम बात करें ना कन्वेंशन ऑर्गेनाइजेशन या कोई नई थीम पर मामला बन रहा है तो उसको हमें देख कर ही आगे बढ़ना होगा। आगे बढ़ते हैं। जैसे जलवायु परिवर्तन को लेकर संयुक्त राष्ट्र संघ की बहुत सारी रिपोर्ट आती है, आपने देखा होगा आईपीसीसी की, या जैसे सिक्स असेसमेंट रिपोर्ट जो काफ़ी चर्चा में रही थी, है ना। तो उसमें बताया क्या गया था कि कैसे यदि हम समय पर तापमान को नियंत्रण में नहीं लाते हैं, हमने पहले पेरिस जो कन्वेंशन हुआ था उसमें भी ये चर्चा में की थी, हमें टारगेट सेट करने हैं, लेकिन अभी भी ये बन रहा है कि उतना उसका वो नहीं मिल रहा कि लोग अभी तक या देश जो है जिनको जितना करना चाहिए था, जलवायु को लेकर काम करना चाहिए था, उतना हो नहीं पा रहा है। तो ये समय समय पर जो यूएन पैनल की रिपोर्ट आती है, ठीक है, ये भी आपको देखकर आगे बढ़ना होगा, ठीक है। और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें देखी है कि कितना डिग्री सेल्सियस हमें इसको कितने समय तक हमें रोकना होगा इस तापमान को, अदरवाइज क्या होगा, इस सदी के अंत तक मतलब मामला बिगड़ जाएगा बहुत ज़्यादा, मतलब फिर तापमान बढ़ेगा तो ग्लेशियर पिघलेंगे, बहुत सारे द्वीपों के डूबने का खतरा आएगा, तटीय क्षेत्रों के डूबने का खतरा आएगा, गरीब राष्ट्र इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। तो साथ में आपको ये भी देखना चाहिए बाद में कि आईपीसीसी क्या है, कि ठीक है आईपीसीसी की स्थापना किसने की है, ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि इसको लेकर तो क्वेश्चन पहले भी आए हैं। तो आईपीसीसी की जो स्थापना है वो की है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी और यहाँ पे देखना विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इन्होंने की स्थापना कब की है, उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापना की है। और इसका उद्देश्य क्या है, ये जलवायु परिवर्तन पर क्या करता है, समय समय पर जो वैज्ञानिक आप कह सकते हो रिसर्च और डाटा ये मतलब हमारे सामने रखता है। तो बहुत सारी रिपोर्ट इसकी समय समय पर पहले भी आ चुकी है, ठीक है। तो जैसे हाल ही में जो रिपोर्ट चर्चा में रही है वो छठवीं जो आकलन रिपोर्ट है वो काफ़ी चर्चा में रही है। उसके अभी लेटेस्ट कुछ संशोधित डाटा भी आए थे, उसको उसको लेकर भी काफ़ी चीज़ें चर्चा में रही है, ठीक है। तो ये ये भी आपको देखना है, थोड़ा डिटेल में आप पढ़ लेना, ठीक है। मैं आपको समझा रहा हूँ ऊपर ऊपर से, बाकी डिटेल में आप जरूर देख लेना इसको। आगे देखते हैं, इसमें सामान्य जो इन्वायरमेंट के क्वेश्चन भी आते हैं कि जो वर्षा वन है इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं। जैसे जो वेटलैंड है उसको लेकर लास्ट ईयर अच्छा क्वेश्चन ये बना था, तो इस टाइप के क्वेश्चन ये आपको थोड़ा एनसीईआरटी में देखने को मिलते हैं। बेसिक एनसीईआरटी आप पढ़ते हो इन्वायरमेंट वाली, बायोलॉजी वाली, तो उसमें भी देखने को मिलते हैं। बाकी करंट अफेयर में भी बहुत सारी चीज़ें चर्चा में रहती है, तो उसको देखकर आप आगे बढ़ सकते हो। इसी तरह जैसे हम ये देखते हैं पी एम टेन, ये पार्टिकल जितने भी है कितने चर्चा में रहते हैं। डेली आप न्यूज़ पर पढ़ते हो ना तो ये लगातार चर्चा में आते हैं। हमारे देश में भी बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम चल रहे हैं वायु प्रदूषण को कम करने के लिए, तो ऐसे लगातार चर्चा में रहेंगे। इसके अलावा जैसे लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया था, गुच्छी वाला आया था, ये इन्वायरमेंट के टॉपिक से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये क्वेश्चन क्यों आया था, तो ये क्वेश्चन इसलिए चर्चा में रहा था कि इसको जैसे वहाँ पे जम्मू कश्मीर में गुच्छी को जो जी आई टैग है उसके लिए मतलब वहाँ पे एक तरह से जी आई टैग के लिए रजिस्ट्रेशन के लिए इसको भेजा गया था, इसलिए चर्चा में रहा था। तो हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है, इस साल भी कोई मतलब ज्योग्राफिकल इंडेक्स इंडिकेशन में कोई चीज़ें चर्चा में रही है तो वो आपको देखना चाहिए। जैसे मैंने कोशिश की कुछ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की यहाँ पे चीज़ें लगा दी है, क्योंकि हमारा पैटर्न क्या होना चाहिए, पढ़ने का तरीका होना चाहिए। क्वेश्चन लास्ट फाइव ईयर के या टेन ईयर के क्वेश्चन देखते हो तो ट्रेंड क्या रहा है, उसी तरीके से अपने क्या करो, आप अपना करंट अफेयर भी अपडेट करते रहो। बेसिक आपको पढ़ना हो तो एनसीईआरटी से पढ़ते रहो, ठीक है, जो भी आपको जहाँ उचित लगता है पढ़ सकते हो। तो जैसे हम केरल की बात करें, केरल के पांच उत्पादों को इसमें जीआई टैग का दर्जा दिया है। इसके अलावा जैसे असम का भी है, पारंपरिक कपड़ा है गमोसा, महाराष्ट्र का केस में सफ़ेद प्याज जो है, यानी कृषि और इन्वायरमेंट की चीज़ें चर्चा में है, तो इनको आपको जरूर देखना चाहिए। इसके अलावा लद्दाख का भी इसमें है, ये खुबानी जो है, तेलंगाना का तंदूर रेड ग्राम है, ऐसे बहुत सारे हैं। तो आप ये कर सकते हो, थोड़ा सा गूगल कर लेना कि इस साल और कौन से जो प्रोडक्ट है जिनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के लिए भेजा गया है या जिनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन मिला है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जैसे यहाँ पे केरल, ये हमने लास्ट वीडियो में भी चर्चा में की थी, केरल के किन जो फसलें हैं उनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिया गया है या जिनको पंजीकृत किया गया है, पंजीकरण के लिए भेजा गया है, वो चीज़ें चर्चा में रहती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन जो है ये ये भी मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि इन्वायरमेंट के अंदर कौन सी सारी आप कह सकते हो जैसे रिसाइकिल की बातें हो रही है या अन्य चीज़ें चर्चा में रह रही है, तो उनको आपको देखकर चलना चाहिए, इसके आसपास की चीज़ें पढ़ना चाहिए। ये क्वेश्चन ऐसा है जो दो बार आ चुका था, यदि आपने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पढ़ा होता जो गोल्डन मार्सिल महासिर वाला है कि निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी नहीं है, ठीक है। तो यदि आप देखो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों को गलत हुआ था लास्ट ईयर। जैसे मैं एग्जाम दे रहा था तो शायद ये मेरा भी गलत हुआ था, क्योंकि 2019 में जो क्वेश्चन आया था शायद मैंने भी ध्यान से नहीं देखा होगा, ठीक है। तो ये मेरा क्वेश्चन गलत था, मैं स्वीकार करता हूँ इस बात को। यहाँ बैठ के ये नहीं बोलूँगा कि ये मेरा तो बिल्कुल सही था, मैंने पीवाईक्यू बहुत ज़्यादा देखा था, मेरी भी गलती रही थी कि पीवाईक्यू मैंने सही से नहीं देखा होगा और ये क्वेश्चन मेरा गलत था। मेरे, मेरे पास अभी भी पेपर पड़ा है मेरा टेबल पर, तो मैंने देखा लास्ट ईयर क्वेश्चन गलत कैसे हो गया, जबकि ये पीवाईक्यू में था। तो ये गलती आप लोगों को नहीं करनी है। जो गलती, जैसे मैं अपनी गलती स्वीकार करता हूँ, आप लोगों को हमेशा बताता हूँ कि यार पीवाईक्यू आप ढंग से नहीं देखते हो तो आपके 10-20 क्वेश्चन तो ऐसे गलत हो जाएंगे। और मैं देखता हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चन या तो डायरेक्ट होते हैं, इनडायरेक्ट होते हैं, उनके आसपास की थीम से रिपीट होते हैं, तो उससे तो आपका प्री निकलेगा यदि आप सीरियस हो तो, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना। 47 जैसे ये क्वेश्चन यहाँ पे मैंने लगा भी दिया, सीरियस होने के लिए लगाया था कि आप थोड़ा सीरियस हो जाओ। 2019 में क्वेश्चन क्या आया है यहाँ पे आप देखना कौन कौन सी कहाँ पे पाए जाते हैं। तो यहाँ पे देखो नीले पक्षी वाली महासीर यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। फिर बाकी चीज़ें जैसे यहाँ पे गोल्डन महासीर दे रखा है, तो यूपीएससी ने इसको क्वेश्चन नीले वाली को पूछ लिया, गोल्डन वाली का पूछ लिया, ठीक है। तो <laughs> ये देख लेना, ये थोड़ा सा आपके लिए खुशी के लिए कि <laughs> और भी देख लेना, कोई लाल पीली बची हो ना तो उसको भी देख लेना। तो ये दृष्टिकोण होता है पीवाईक्यू पढ़ने का। और मैं बार बार इसीलिए तो कहता हूँ कि आप, मैंने जो तैयार किया पीवाईक्यू आपके लिए ये बहुत अच्छा है। मतलब आपके लिए क्या है, मतलब आप ढंग से इसको देख लेते हो तो आपके लिए एक तरह से ईजी हो जाएगा काम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो जैसे इस समय ये हमने देखा कि कौन से पक्षी कौन सी मछलियाँ नई नई चर्चा में रही है, तो हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है, इस साल और कहीं भी कुछ चीज़ें चर्चा में रही है तो उनको देखें, चाहे वो पक्षी हो या कोई मछली की प्रजाति हो या कोई और जीव जंतु हो। हो सकता है यूपी इसी, इसी पैटर्न पर कुछ और क्वेश्चन बनाए, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे उड़ीसा जिले में एक पिट्टा पक्षी है, ठीक है, उसका एक ठिकाना मिला है तो उसको लेकर चर्चा में था। ये कहाँ पे, भितरकनिका जो मैंग्रोव सेंचुरी है, कभी कभी तो ये आ जाता है भितरकनिका कहाँ पे है, कौन सी नदी वहाँ पे बहती है, कौन से जीव जंतु वहाँ पे है, ठीक है, इसलिए आ जाता है। तो उड़ीसा में कुछ तटीय जिलों में क्या मिला है, पिट्टा पक्षी मिला है, इसकी घटना में इसको देखा गया है, ठीक है। और ये पिट्टा पक्षी जो है नीर नीर थ्रेटेंड इसको रखा गया है आयुष्मान कैटेगरी में। और ये भारत के आप कह सकते हो पूर्वी तट पर, जैसे उड़ीसा में है, पश्चिम बंगाल के सुंदरबन में, वहाँ पे पाया जाता है। और जैसे मैंग्रोव जो पिट्टा है भारत के तटीय मैंग्रोव वनों में पाया जाता है। ये ज़मीन पर काफ़ी डिटेल है, आप डिटेल पढ़ोगे तो मतलब मिल जाएगी आपको, ज़्यादा इसमें देखना नहीं है। नॉर्मली ये भी देखना चाहिए कि कौन सा पक्षी है, कैसा दिखता है, ठीक है। कई बार ऐसे तस्वीर देखने से भी आपका काम बन जाता है। और यहाँ पे कौन सी, जैसे जो भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है उसमें कौन सी नदी बहती है, महिपुरा नदी के मुहाने पर ये पक्षी काफ़ी संख्या में यहाँ पे पाए गए हैं, ठीक है। और जैसे आगे डिटेल आप देखना चाहो तो जब ये भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान चर्चा में रहे तो आपकी जिम्मेदारी बनती है इसकी सारी डिटेल जानो, कहाँ पे इसकी लोकेशन है, कौन सी नदी इनमें से बहती है, कौन से जीव जंतु यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। लोकेशन भी एक बार मैप में जरूर देखना चाहिए। लोकेशन जैसे यहाँ पे इंडिया के मैप में आप देख सकते हो। वैसे आपको गूगल करने की आवश्यकता नहीं, मैंने इतना कुछ लगा दिया इसमें, पीडीएफ पढ़ लेना, बस एक दो बार रीडिंग कर लेना इसकी। और ये आपको पीडीएफ पढ़ते समय ये लगेगा कि ये तो सब आपने साल भर पढ़ाई है, ऐसा लगेगा, क्योंकि मैं अलग से आपको कुछ नहीं देना चाहता इस समय, अलग से कोई कचरा आपको नहीं देना चाहता कि इस समय आपका टाइम खराब हो। बस आप एक डेढ़ घंटा इस वीडियो को दे दो, आपका काफ़ी काम बन जाएगा इससे देखना, ठीक है।
तो ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे गहीर माता और ये बीच वैसे भी चर्चा में रहते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने देख लिया कि जब ये आ गया कि ये कौन सा इसमें पक्षी नहीं है, ये पीटा पक्षी आ, जा, आ जाता है अभी ऑप्शन में आता तो देखो कैसे हम इसको हैंडल करते हैं बाद में, ठीक है। नेक्स्ट दे, देखते हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियों में एक सॉन्ग बर्ड मिला है वहाँ पे, ठीक है, ऐसा भी चर्चा में रहता है कहाँ पे कौन सा इसको, जैसे हम दुर्लभ ग्रे बेलिड रेन बबलर इसको नाम दिया गया है, ठीक है, प्रजाति का है। और ये अरुणाचल प्रदेश का एक सॉन्ग बर्ड कह सकते हो इसको, जहाँ पर जिसका नाम लिसु समुदाय के नाम पर लिसु रेन बबलर रखा गया है। तो कई बार ये आ जाता है कि लिसु समुदाय कहाँ पर रहता है, किस राज्य में रहता है, ठीक है, वहाँ पे एक मुगाफी पीक है, कौन सी चोटी है यहाँ पे, और भी इसकी डिटेल आपको यहाँ मिल जाएगी। यानी कोई पक्षी, मछली, कोई केकड़ा ये चर्चा में रहा तो आपकी जिम्मेदारी बनती है इनको देखो। और न्यूज़पेपर में अक्सर आते हैं तो उनको तो और देखना चाहिए, क्योंकि पेपर कई बार यहाँ से सेट होता है यहाँ, क्योंकि एग्जामिनर भी ये पेपर पढ़ते हैं और ये काफ़ी चर्चा में रहते हैं, ठीक है। जैसे लास्ट ईयर ये जे एफ सी एल बायोरोक टेक्नोलॉजी का आया था, ठीक है, इसमें प्रवाल विधियों को लेकर क्या क्या सुधार हो रहा है, क्या क्या इनोवेशन हो रहा है, जैव विविधता संरक्षण के लिए क्या प्रयास हो रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। मियावाकी पद्धति आसान था, बहुत आसान था, लेकिन पढ़ा होता आपने तो आराम से कर सकते थे इसको, ठीक है, वनों के लिए था। इसी तरह से जैसे भारत के कौन कौन से मतलब अधिनियम इन्वायरमेंट के एक्ट है उनको लेकर भी जैसे लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आ गया था, ये भी आपको देखना चाहिए। तो इसी तरह से जैसे ये न्यूज़पेपर में था क्लीन गंगा वाला, तो इसमें नंगा जो नमामि गंगे कार्यक्रम है ये कैसे काम कर रहा है, कब इसकी शुरुआत हुई, कौन से मंत्रालय में ये आता है, ठीक है, अर्थ गंगा क्या है इसमें, ये चीज़ें आ जाएगी फिर से आपके लिए, ठीक है, इस, इनको देख लेना आप, ये भी हमने देखा है। इसके अलावा ग्रीन वॉशिंग, ये भी एक शब्दावलियाँ, इन्वायरमेंट की जो शब्दावलियाँ हैं वो भी आपको जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि उनको लेकर भी क्वेश्चन लगातार बनते रहते हैं। वन्य जीव संरक्षण को लेकर क्वेश्चन आते हैं। आप थीम पकड़ के रखो, देखो मैंने आपको बता दिया थीम कौन सी है, एक तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो कन्वेंशन हो रहे हैं या कोई ऑर्गेनाइजेशन है जैसे आई यू सी एन है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है, यू एन एफ सी सी है, आई आई पी सी सी, ये सब आपको देखना है। भारत के अंदर कौन कौन से कानून और जो कन्वेंशन, कन्वेंशन क्या है, भारत के अंदर कौन सी संस्था इसमें काम करती है वो देखना है। थीम में आपको देखना है जीव जंतु, जो जो जीव जंतु चर्चा में रहे हैं, नई नई प्रजातियां मिली वो देखना है। नेशनल पार्क और ये देखना है आपको, नेशनल पार्क है, बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है, टाइगर रिजर्व है, ये सब आपको देखने हैं, इनकी मैपिंग आपको करनी है। तो इन्वायरमेंट की ये थीम मिलेगी आपको, पांच सात जो टॉपिक है उनको लगातार आप देखोगे तो फालतू में फिर आपको वो मोटी किताबें नहीं पढ़नी पड़ेगी। जैसे आप शंकर IAS या दृष्टि की पढ़ते हो तो आपको पूरी पूरी नहीं पढ़ने की आवश्यकता है, आप वो इतने पेज की आप बोर हो जाओगे उसको पढ़ते पढ़ते, या आपका टाइम इतना खराब हो जाएगा। इससे अच्छा है कि हम टू दी पॉइंट पढ़े, वो मैगजीन भी पढ़ो। जैसे आप चलो शंकर IAS पढ़ते हैं, सभी पढ़ते हैं वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए, या दृष्टि IAS की आप जो पढ़ते हो हिंदी वाली, Hindi medium एनवायरनमेंट की आती है वो पढ़ते हो, तो उसमें फिर आपको सिलेक्टिव हो जाओगे, आपको पूरा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। और अभी जैसे टाइम कम है तो आप जानते हो इस समय आपके लिए एक एक सेकंड की आपके लिए वैल्यू है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जैसे फिर से ये मतलब जीव जंतु वाला है, UPSC बहुत लाइक करता है इनको जीव जंतुओं को लेकर, है ना। तो इनमें से जैसे कौन सी कौकों के लिए कर्ष कर्षकों का काम करती है, चींटी की प्रजाति थी ये, मतलब जो सूक्ष्म नैनो पार्टिकल है, ये क्वेश्चन पहले भी दो तीन बार आ चुके थे, ये दोबारा से फिर उसी थीम रिपीट हुआ है, यानी एक थीम और जुड़ गई इसमें पोल्यूशन की, याद रखना। पॉल्यूशन में आप चाहे वायु प्रदूषण लो या जल प्रदूषण का लो, कुछ भी ले लो, पॉल्यूशन के क्वेश्चन बनते हैं वहाँ पे। ये पांच छह थीम है जो हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, इन थीम को पकड़ के रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन UPSC के आप दस सालों में देखोगे तो कम से कम तीन बार ये क्वेश्चन आया, रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, हम गलत करते हैं तो फिर कितना बड़ा नुकसान होता है, लेकिन आपको कोई बताने वाला हो ना पकड़ के कि हाँ ये बार बार आया है, इनको पकड़ के करो, इनको पीवाईक्यू आपके लिए अभी भी काफ़ी ज़्यादा महत्व रखते हैं, इनको कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन रिपीट था, मतलब वही बात है ना कि वायु प्रदूषण को इनको आपको थोड़ा सा देख देखते रहना है, ठीक है। जैसे वनों की कटाई के प्रभाव, इस बार ये चर्चा में रहा था कि इनसे क्या क्या कौन कौन सी मतलब जो ग्लोबल वार्मिंग की गैसें हैं वो काफ़ी चर्चा में रही थी, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस की कौन कौन सी गैसें हैं, कई बार तो ये आ जाता है वनों की कटाई से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, कौन कौन सी गैसें हैं, सी ओ टू है, सी एच फोर मीथेन है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये चीज़ें ग्रीन हाउस गैस में भूमिका निभाते हैं। कई बार सीधा ये सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि कौन कौन सी ग्रीन हाउस गैसें हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। कोई रिसर्च और आ, कोई इंडेक्स कह सकते हो या रिपोर्ट कोई चर्चा में रही है इन्वायरमेंट की, तो वो आपको देखना चाहिए। इसमें बहुत सारी रिपोर्ट है, भारत के अंदर वनों का कितना है, ये सब चीज़ें सब न्यूज़पेपर में आया है जो आपको जरूर देख के जाना चाहिए। तो ये 2022 की थीम हम, हमने देखी और उनके आसपास कौन से क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने देखने का प्रयास किया। अब हम चलते हैं 2021 के पेपर में, उस जैसे यहाँ पे आर टू व्यवहार संहिता, इसका मतलब क्या है कि कोई ना कोई चीज़ें शब्दावली आप देखना विशेषकर जो चर्चा में रही है उसके क्वेश्चन यहाँ पे फ्रेम हो रहे हैं, ठीक है। आगे जैसे ताम्र प्रगलन संयंत्र, ये भी एक तरह से आप कह सकते हो पॉल्यूशन या इनसे जोड़कर हम देख सकते हैं, ये थीम हमारी रिपीट है। लास्ट में जब वीडियो एंड होगा तो मैं आपको ऐसे दस ये थीम इसका समराइज कर दूंगा कि कौन से टॉपिक आपको देखने चाहिए, बस आपके लिए वही इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर जैसे इसमें ये हमने देखा ताम्र प्रगलन या ऐसे पोल्यूशन वाली चीज़ें देखी, तो जैसे इस साल चर्चा में रहा क्या जो मैग्नेटाइट है प्रदूषण का स्रोत है, ये करंट का नया है तो हमें ये देखना होगा, हो सकता है इस साल मैग्नेटाइट आ जाए, ठीक है। तो ये विशेषकर सड़कों के आसपास ये देखने को मिला है कि इनके साक्ष्य से मिले हैं ऐसे कि मैग्नेटाइट की मात्रा से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिली है। विशेषकर जैसे ये जादवपुर विश्वविद्यालय का ये एक अध्ययन पाया गया है उसमें कि सड़क के किनारे धूल को इकट्ठा करके वहाँ पे जो उनके चुंबकीय क्षेत्र है उनसे परीक्षण करके किसी भी क्षेत्र का हम क्या कर सकते हैं, प्रदूषण का प्रारंभिक जो है चीज़ें वो निकाल सकते हैं। मैग्नेटाइट के जो कण होते हैं, चाहे आप वाहनों के धुएं से मान सकते हो या अन्य चीज़ों से आप इनको देख सकते हो, ठीक है। और अध्ययन में ये देखा गया कि जो पर्यावरण चुंबकत्व के क्षेत्र है, आप कह सकते हो मैग्नेटाइट में एक तरह से वो चुंबकत्व के गुण पाए जाते हैं, तो इनको हम ये देख सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि किस क्षेत्र में कितना पॉल्यूशन है, बहुत सारी चीज़ों का हम अध्ययन कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मैग्नेटाइट की मात्रा दी गई सड़क पर यातायात के समानुपाती थी, यानी ये आप देखना मैग्नेटाइट के कण आ सकते हैं, इनमें क्या क्या इनमें चीज़ें होती है, एक तरह से आप कह सकते हो चुंबकत्व को अध्ययन करके हम वहाँ की पोल्यूशन की चीज़ों को निकाल सकते हैं, और ये पोल्यूशन के साथ जुड़ी हुई चीज़ है तो इनको देखना। इसके अलावा जैसे यहाँ पे भट्टी, ये जो तेल वाला है, इसके अंदर भी कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ें पोल्यूशन को, पोल्यूशन वाली चीज़ों को हम शामिल कर सकते हैं इसमें।
ब्लू कार्बन क्या है, ये भी इनिशिएटिव कह सकते हो, ठीक है, या इनिशिएटिव क्या मतलब, जैसे यहाँ पे आंसर इसका क्या है, महासागरों तटीय पारिस्थितिक तंत्रों द्वारा प्रगृहित कार्बन, ठीक है, कैप्चर कोस्टल एरिया का कह सकते हो आप, वहाँ पे ऐसा ब्लू कार्बन है। और इसके अलावा जीव जंतु काफ़ी ज़्यादा UPSC लाइक करता है इनको, ये बेसिक एनसीईआरटी में भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जीव जंतु की बात करें तो नई नई चीज़ें कौन सी रही, जैसे यहाँ पे आप देखना कि निम्नलिखित से किसका उपयोग प्राकृतिक मच्छर प्रतिकृति में तैयार किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक ग्रास है, एक तरह से वनस्पति वाला टॉपिक इसमें शामिल है। वनस्पति भी एक थीम है, याद रखना कि विशेषकर जैसे इक्वेटर वाले पेड़ पौधे उनके बारे में UPSC ने कितनी बार पूछा है, वनस्पति भी इसमें थीम में हमारे शामिल होता है, वनस्पति और जीव जंतु। जैसे यहाँ पे आप देखना जो साइनोबैक्टीरिया डायटम है, ठीक है, जो महासागरों की आहार श्रृंखला है, ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया था एक बार, और यदि उसको आप पढ़ते सही ढंग से तो ये क्वेश्चन आपका आराम से सही हो सकता था, ठीक है। तो ये थीम क्या है, जीव जंतु वाली थीम है। 2021 के अंदर जीव जंतु के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए, जैसे आप इनको देखना, पेंगोलिन को देख लेना और मारमट को देख सकते हो, ठीक है। बीच बीच में थोड़ा बोलना मुश्किल हो रहा है क्योंकि लंबा जब वीडियो बनता है ना तो इतना फ्लुएंट नहीं बोल पाते हैं, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और थोड़ी गले में भी खराबी, आजकल लंबे वाले वीडियो बन रहे हैं तो गला भी दर्द करने लगा है, तो थोड़ा सा माफ़ कर देना, सहयोग करना इस बात का, कोशिश करते हैं अच्छा पढ़ने की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ये जीव जंतु वाले हमें देखने हैं, बहुत सारे जीव जंतु नए नए जो चर्चा में रहे, इनका आयुष कैटेगरी क्या है वो भी हमें देखना है। और मैंने बहुत ज़्यादा इसमें कंटेंट दे दिया आपको, तो इसकी चिंता नहीं करनी है, ठीक है। जैसे पेंगोलिन की बात करें, लास्ट ईयर चर्चा में रहा था, जैसे लास्ट ईयर पेंगोलिन एक ऑप्शन में चर्चा में रहा था, ठीक है। तो हो सकता है इस साल बड़ा क्वेश्चन बन जाए पेंगोलिन को लेकर, क्योंकि इस साल काफ़ी चीज़ें चर्चा में रही है। जैसे अठारह फरवरी को मनाए जाने वाले विश्व पेंगोलिन दिवस, ये भी चीज़ें मायने रखती है आपकी छोटी छोटी चीज़ें। तो यहाँ पे ट्रैफिक और जो world wide fund for nature India की एक रिपोर्ट से पता चलता है कि दो हज़ार अठारह से लेकर बाईस तक मतलब बारह सौ के लगभग पेंगोलिन का क्या किया था, अवैध इनका वन्य जीव का व्यापार हुआ था। और इनको देखते हैं किस लिए इनका वो किया जाता है, तस्करी की जाती है, तो इसके जो स्केल्स होते हैं, ठीक है, उनका शिकार करके उनको ऐसा कहते हैं कि विशेषकर दक्षिण पूर्वी एशिया या पूर्वी एशिया के अंदर इनके जो पारंपरिक दवाएं हैं उनमें इनका इस्तेमाल किया जाता है। और पेंगोलिन के हमारे यहाँ दो प्रजातियों का घर है, याद रखना, पेंगोलिन दो रूप से पेंगोलिन, एक भारतीय पेंगोलिन, एक चीनी पेंगोलिन यहाँ पे पाई जाती है। तो ये कौन कौन सी कैटेगरी में, इसकी भी सारी डिटेल आपको मिल जाएगी यहाँ पे। और जैसे यहाँ पे देखना, आप इसमें देखना अपने जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन जो एक्ट है नाइनटीन सेवेंटी टू, उसकी शेड्यूल फर्स्ट में, और ये भी इसकी इनकी जो शेड्यूल है, जो सूची है वो चेंज कर दी गई है, याद रखना चार अनुसूचियों में इनको कर दिया गया है। तो वो भी आप गूगल से या कर लेना कहीं से आप, वैसे आपको सबको पता है ये चीज़ें कर करके चल रहे हो आप, आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो तो आपको पता है ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। और आईयूसीएन की कैटेगरी में जैसे इंडियन पेंगोलिन क्या इंडेंजर्ड है और ये कौन सी चाइनीज पेंगोलिन है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। ये इनकी कैटेगरी भी अलग अलग है दोनों की। और ये दोनों भारत में कहाँ कहाँ पाई जाती है, इसको आप लेख को इसको पढ़ोगे ना डिटेल आपके लिए यहाँ पे है, मैंने काफ़ी यहाँ पे चीज़ें जोड़ी है इसके लिए। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, इस साल काफ़ी ज़्यादा ये चर्चा मेरा न्यूज़पेपर में ये 4 से 5 बार आया है, तो एक जीव जंतु का क्वेश्चन बनता है, तो मेरे हिसाब से इसकी और डिटेल भी देखना, इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, ठीक है। जैसे ये रात्रिचर है, स्तनधारी, याद रखना, कई कई बार तो ये क्वेश्चन आ जाते हैं ये क्या है, इसका जो हैबिटाट है उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ट्रैफिक जैसे ये संस्था रही है, हमने देखा कि ऑर्गेनाइजेशन को लेकर क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपकी जिम्मेदारी की इनको जानो। यहाँ पे दो संस्था चर्चा में रही है, ट्रैफिक और एक साइट्स है ना। तो ट्रैफिक क्या है, ये वन्यजीव व्यापार निगरानी नेटवर्क है, ठीक है। ये किसका दो किसका कार्यक्रम है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और आईयूसीएन का कार्यक्रम है, याद रखना, संयुक्त कार्यक्रम है इसका। कई बार तो यही चर्चा में रहता है। इसकी स्थापना 1976 में हुई थी और इसका मुख्यालय कैम्ब्रिज में है, ठीक है, यूके में है। और ये क्या है, एक गैर सरकारी संगठन है। इसी तरह साइट्स क्या है, साइट्स है वन्य जीव वनस्पति की लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एक क्या है, कन्वेंशन है। इसका सचिवालय कहाँ पे, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और इसका जो वाशिंगटन कन्वेंशन इससे जुड़ा हुआ है, कब कब इसका कन्वेंशन हुआ था, भारत ने कब, भारत इसमें कब शामिल हुआ है। कई बार तो यह आ जाता है कि भारत इसमें शामिल है कि नहीं, कितने टोटल इसके सदस्य हैं, ये क्या काम करता है, जीव जंतु और पौधों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में उनके अस्तित्व को खतरा ना हो, ये निगरानी करता है। और इसकी भी 3 अपेंडिक्स या प्रीसिस्ट है इनके 3, जिनमें डिटेल से आपको यहाँ पे देख लेना है, ठीक है। तो ये चीज़ें देखो साथ साथ में आपकी यहाँ पे आराम से रिविजन हो रही है, ये आपने बहुत पढ़ रखा है और आराम से आप इनको रिवीजन भी कर सकते हो। जैसे नई प्रजाति है, जैसे मोरे ईल की एक नई प्रजाति पाई गई है। कई बार तो ये सिंपल क्वेश्चन है कि कौन सी प्रजाति कहाँ पाई गई है, भारत के किस राज्य में या किस क्षेत्र में पाई गई है, इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। तो मोरे ईल ये नई प्रजाति कहाँ पे, तमिलनाडु के नाम पर इसका नाम रखा गया है और ये कहाँ पाई गई है तो इसको भी देख लेना, इसका नाम क्या है, तमिलनाडु ब्राउन मोरे, ठीक है। और डिटेल यहाँ पे है, इसको थोड़ा सा पढ़ लेना। आगे देखते हैं, वनों पर ये न्यूयॉर्क घोषणा है, डिक्लेरेशन है, तो वही बात है, कोई ना कोई इनिशिएटिव ली जा रही है तो उसका क्वेश्चन बन रहा है इन्वायरमेंट को लेकर, ठीक है। ये हमने देख लिया था जो मॉन्ट्रियल जो हुआ था, कुनमिंग मॉन्ट्रियल जो हमने अभी ऊपर देख लिया था कि इसमें क्या डिसीजन लिए गए थे, ये देख लेना आप, ठीक है। ये हम ऊपर देख चुके हैं वैसे, जो कनाडा में हुआ था, कोप 15 जो हुआ था अपनी जैव विविधता वाला, वो हम देख चुके हैं, इसकी डिटेल भी आप देख लेना। और जो भी चीज़ें चर्चा में, जैसे यहाँ पे विश्व वन्य कोष, वन्य कोष वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन, अच्छा इसमें कुछ दिया गया है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है ना, इसको लेकर जैसे एक रिपोर्ट आती है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, याद रखना कई बार इंडेक्स और रिपोर्ट भी बनती है ना तो उनके क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो ये रिपोर्ट किसकी है, किसने रिलीज की, सिंपल सिंपल क्वेश्चन भी आ जाते हैं बहुत आसानी से। जैसे यहाँ पे हमने इसको देखा, देखना पड़ेगा क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन है, चर्चा में रहा है तो उसको जरूर देखना चाहिए। आप पीडीएफ थोड़ा सा पढ़ लेना कोई, क्योंकि कोई चीज़ मैं यहाँ पे भूल जाऊँ क्योंकि मैंने पहले कहा कि पाँच घंटे का वीडियो नहीं बनाना हमें, हमें एक डेढ़ घंटे में इसको काम करना है। तो जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है ना, World Wild Life Fund for Nature, ठीक है, तो इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी वन में हुई थी। ये अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है, इसका मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। इसका उद्देश्य यहाँ पे दे रखा है, कौन कौन सी रिपोर्ट जारी करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। और फंड यहाँ पे कहाँ से इसको फंड मिलता है वो भी सारी जानकारी यहाँ पे मिल गई है आपको, ठीक है। जैसे ट्रैफिक की हम बात करते हैं, ट्रैफिक का दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन आ चुका है और ट्रैफिक हमने ऊपर भी देखा था, किसकी किसकी पहल है ये, आईयूसीएन और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की एक संयुक्त पहल है। इसका उद्देश्य क्या है सब हमने ऊपर देखा है। अभी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जैसे अभी हम देख रहे थे कि जो जैव विविधता का ढांचा है, अभी हाल ही में हमने देखा कि जो कनाडा में हुआ था उसमें क्या चीज़ें निकल कर आई है। तो बहुत सारी डिटेल है, इसको मैं पढ़ूंगा नहीं क्योंकि पढ़ने अभी पढ़ना ठीक नहीं रहेगा, इसको डिटेल आप देख लेना। मैं आपको जो बता रहा हूँ कि आपको ये खुद पढ़ना चाहिए क्योंकि इसको हमने ऊपर भी चर्चा में कर लिया है, इसलिए ये आप देखना, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे, ये एक आर्टिकल, बड़ा आर्टिकल है जिसको मैंने ऐड कर दिया है। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें निकल कर आएगी कि जो आउटकम है, इसका जो आउटकम है, क्या क्या वहाँ पे चर्चा हुई है, क्या भारत ने इनिशिएटिव लिया है, उसको लेकर यहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं। और कहाँ कहाँ से फंड की व्यवस्था होगी वो भी हमने देखा है, जो आ, हमने देखा पहले जी बी एफ देख लिया है। आगे बढ़ते हैं, जैसे वो फिर से पॉल्यूशन की थीम है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ ये थीम पकड़ के रखना कि पॉल्यूशन का क्वेश्चन आता है, जीव जंतु का क्वेश्चन आता है, नेशनल पार्क का आता है, कन्वेंशन का आता है, ऑर्गेनाइजेशन का आता है, रिपोर्ट आती है, ऐसे क्वेश्चन की थीम आपको पकड़ के रखना है, ठीक है। अच्छा, मैग्नेटाइट कण वाला आ चुका है, अभी हम ऊपर चर्चा कर रहे थे कि ऐसा क्वेश्चन आ सक, आ सकता है, तो देखो ये फिर से क्वेश्चन आ गया है, कैसे मतलब ये तंत्रिका अपवास समस्याओं के लिए मैग्नेटाइट कण, क्योंकि पॉल्यूशन से जुड़ा हुआ था, अभी ये इस साल भी चर्चा में रहा तो ये क्वेश्चन पहले आ चुका है। तो ये हमारे हमारा तरीका बेस्ट है फिर पढ़ने का, क्योंकि हमें ये पता है कि upsc कैसे क्वेश्चन पूछता है, उसके आसपास हमें जरूर देखना चाहिए। जैसे फिर से जीव जंतु ये चर्चा में, ठीक है, मछलियाँ या जो भी जीव जंतु फिर से चर्चा में। ये बेसिक एनसीईआरटी का है, ये जैसे ये जीव निसंदक जो बोझी है, फिल्टर फीडर, ये आपको जैसे इलेवन ट्वेल्थ की जो बायोलॉजी की एनसीईआरटी उसमें देख लेना चाहिए। जीव जंतुओं का एक दो चैप्टर है वहाँ पे जरूर देखना चाहिए, क्योंकि upsc बार बार इनके क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। जैसे उड़ीसा के तट पर ये हॉर्सू केकड़ा है, ठीक है, ये चर्चा में रहा था। केकड़े इनकी प्रजातियां ये जरूर देखना चाहिए। तो घोड़े की नाल जो केकड़ा हम कह सकते हैं हिंदी में इसको, ये कहाँ उड़ीसा में, यहाँ पे कुछ समस्या आ रही है आ रही है जिसके कारण ऐसी समस्याएं लुप्त होने के कगार पर इनको देखा जा रहा है, तो ये भी चर्चा में है। तो ये देख लेना भारत में कहाँ पे चर्चा में रहा है, इसको लेकर भी क्वेश्चन आ सकता है, क्यों समस्या आ रही है इसके साथ में, तो इसका भी कहीं ना कहीं फिर अवैध व्यापार वगैरह ऐसा होता है, इलीगल, इसका मतलब कहीं ना कहीं इसको वही पोइचिंग की जाती है, ऐसा आप देख सकते हो। संरक्षण के लिए भी इसको जैसे ये देखना है कि कौन सा जीव जंतु संरक्षण की किस कैटेगरी में आता है। जैसे भारत का जो नाइनटीन सेवेंटी टू जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है उसकी कौन सी अनुसूची में, अनुसूची मैंने कहा चेंज होगी, थोड़ा सा आप देख लेना ये चेंज होगी, गूगल कर लेना इसको, ये आपके लिए होमवर्क होगा आज, ठीक है, कि इसमें कौन सी चार अनुसूचियाँ रखी गई है, आयुष्मान की कौन सी कैटेगरी है आपको देखना, क्योंकि अलग अलग ये टाइप के क्रेब है ना, उनको अलग अलग कैटेगरी में रखा गया है। और ये भी देखना इन इसका डे कब मनाया जाता है, क्योंकि क्वेश्चन कैसा भी फ्रेम हो सकता है, इस बात का ध्यान रखना।
ठीक है, जैसे ये बेसिक एनसीईआरटी से ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल जो आप ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी पढ़ते हो बायो वाली चार जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी वाली, उसके उससे साफ साफ ही क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। ज्योग्राफी पढ़ते हो उसमें भी ये दिया हुआ था। तो बेसिक जो इकोलॉजी है उसके भी क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, वो भी हमें रखना है, थीम में रखना है, बार बार ये बताते चलेंगे। फिर से जीव जंतुओं का क्वेश्चन आया कि कौन सा इनमें से अपर्धारी, ठीक है, जीव जीव है इनमें शामिल है, तो ये भी देख लेना। आगे बढ़ते हैं, जैसे ये हमने देखा था पहले भी ये सी हॉर्स का क्वेश्चन आ चुका था यूपीएससी में, और इसकी कौन कौन सी आयुषन कैटेगरी वो भी देख लेना, और साइट्स की कौन सी अनुसूची में इसको रखा गया है। तो हाल ही में जैसे कोरोमंडल तट पर हमने देखा कि वहाँ पर जो मछली पकड़ते हैं तो वहाँ पे एक तरह से हम कह सकते हैं इनके लिए खतरा है, समुद्री जो घोड़े हैं उनके लिए वहाँ से मुश्किलें खड़ी हो रही है उनके लिए, तो ये चर्चा में रहा था वहाँ पे। ठीक है, स्पीसीज कौन सी कैटेगरी में रखेगी वो भी यहाँ पे सारी डिटेल दी गई है। आगे बढ़ते हैं क्योंकि सारी डिटेल पढ़ना अभी ठीक नहीं रहेगा आपके लिए, आगे देख लेते हैं, क्योंकि 2013 में देखना ये क्वेश्चन आ चुका था, जीव जंतु को लेकर ये क्वेश्चन आ चुका था। तो हमारा ट्रेंड कहता है कि जीव जंतु को लेकर हमें थोड़ा सावधान रहना चाहिए। और वैसे भी इन्वायरमेंट के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, 15 से 20 क्वेश्चन हम मान सकते हैं, एग्रीकल्चर को भी इसमें शामिल करें तो ज़्यादा इसकी रेंज हो जाती है। तो ये क्वेश्चन लगातार वही उसी कैटेगरी से आ रहे हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि समुद्री खीरा है, लोग इसको लेकर काफ़ी कंफ्यूज हो जाएंगे, खीरा मतलब कुछ वनस्पति को लेकर ऐड करेंगे। <laughs> ठीक है, ये बहुत वेरी वेरी मोस्ट में याद रखना, ये जब एग्जाम आप दे रहे होंगे उस समय ये सामने आ गया तो आपकी खुशी का ठिकाना नहीं होगा। ये मुझे लग रहा है ऐसा क्वेश्चन आएगा, समुद्री खीरा ये चर्चा में रहा है, सी कुकुम्बर। ठीक है, तो ये क्या है, ये हाल ही में तमिलनाडु के रामनाथपुर जिले में वहाँ पे देखा गया है, और ये समुद्री खीरे का इसमें अवैध तस्करी का मामला बना था वहाँ पे, इसलिए चर्चा में रहा था। और ये आप मैपिंग जरूर देखना, कौन सी पाक जलसंधि कहाँ पे है, मन्नार की खाड़ी कहाँ पे है, ठीक है। और ये क्या समुद्री खीरा, समुद्री एक कशेरुकी क्या है, जीव है जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में समुद्र तल पर पाए जाते हैं, याद रखना ये जीव है, ठीक है। और बाकी डिटेल आप यहाँ पे देख लेना, ठीक है, सारी डिटेल है। ये थोड़ा सा आप चाहो तो इसको गूगल भी कर लेना, मुझे ऐसा लगता है ये क्वेश्चन आ सकता है ना, संभावना है इसकी आने की। इसकी फोटो भी याद रखना ये। <laughs> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और हर एक, आप जानते हो हर एक जीव जंतु का अपने पारितंत्र में एक बड़ा रोल होता है, ये क्या क्या कहाँ काम करता है इसका यहाँ पे दे रखा है कि ठीक है, मुश्क, आप मुश्किलें नहीं होगी, इसको पढ़ना आपके लिए आसान हो जाएगा बाद में पढ़ना, ठीक है। आगे देखते हैं, इसकी कैटेगरी भी सारी चीज़ें यहाँ पे दे दी गई है आपके लिए कि कौन सी आयुषन कैटेगरी में, दोबारा से आपको फिर गूगल नहीं करना पड़ेगा कौन कौन से इसके प्रयास इसमें कहाँ शामिल किए गए हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे 2020 में लक्षद्वीप में इसका क्या समुद्री खीरे के लिए विश्व का पहला संरक्षण क्षेत्र भी बनाया गया है, ये देखो कितना इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, आगे देखते हैं फिर से यूएनईपी इन संस्थाओं का कोई भी इनिशिएटिव लिया जा रहा है तो वो चर्चा में उसके इर्द गिर्द क्वेश्चन हमें देखने हैं। जीव जंतु के फिर से क्वेश्चन लगातार देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं 2020 के क्वेश्चन किस टाइप के क्वेश्चन आए। ठीक है, मैं एक बार फिर से आपको रिवीजन करा देता हूँ जो थीम हमने पकड़ी है अभी तक जो देखा है कि ठीक है, एक तो हमें बेसिक जो इन्वायरमेंट है बेसिक हमें देखना है। तो बेसिक आपको कहाँ से देखना है, ये आपको जो अपने चार चैप्टर लास्ट में बायो वाली एनसीईआरटी उसके चार चैप्टर बेसिक इन्वायरमेंट इकोलॉजी देखनी है, या जैसे आपने शंकर आई या दृष्टि की देखी तो बेसिक आपका वहाँ से हो जाएगा। दूसरा हमें क्या देखना है, जो भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कन्वेंशन या ऑर्गेनाइजेशन या कोई इनिशिएटिव ली जा रही है वो चर्चा में है, तो वो आपको देखनी है। ठीक है, तीसरा भारत के दृष्टिकोण से आपको देखना है कि भारत में इसको लेकर जैसे कन्वेंशन को लेकर क्या क्या हो रहा है, भारत के कौन से नियम कानून इन्वायरमेंट को लेकर बने वो देखने हैं आपको। देखने हैं नेशनल पार्क वगैरह ये देखने हैं, बायोस्फीयर रिजर्व है, टाइगर रिजर्व है, ये सब आपको जरूर देखने हैं थीम में। जीव जंतु आपको बहुत सारे जैसे हम, हमने देखा काफ़ी चर्चा में रहे हैं जीव जंतु, ठीक है, ये देखने हैं। और नए मतलब विशेषकर देखना नई नई प्रजातियाँ कौन सी चर्चा में रही है वो आपको देखना है। प्रदूषण का एक थीम बनता है, पॉल्यूशन में बहुत सारी चीज़ें आती है, वायु प्रदूषण से लेकर जल प्रदूषण से लेकर कई सारी चीज़ें हैं। तो ऐसी थीम पकड़ के रखो जिनको आपको पढ़ना है, इनको स्किप कर ही नहीं सकते आप, ये आपका कोर एरिया है। ठीक है, ये बार बार मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ये सबसे सीरियस मामला बनता ही है आपकी जर्नी के अंदर। आपको थीम पकड़नी है, पीवाई को देख के, सिलेबस देख के, प्रीवियस ईयर आपसे प्री के ले लो या मेंस के ले लो, यही आपका बस एक रास्ता है जो आपको एक सही दिशा में ले जा सकता है। ठीक है, फिर से पॉल्यूशन का क्वेश्चन हमने देखा। जैसे जीव जंतुओं में हाथियों का सामान्य है, ये चर्चा में रहा था लास्ट ईयर, काफ़ी चर्चा में रहा था। ठीक है, तो उसको लेकर ये क्वेश्चन बन गया। तो इस साल भी काफ़ी चर्चा में, जैसे हाथी चर्चा में थे तो एक हमारे अभी हम कह रहे हैं कि नेशनल पार्क ये अभ्यारण्य में देख रहे हैं, तो कोडिन्ही वन्यजीव अभ्यारण्य चर्चा में रहा था, आंध्र प्रदेश में स्थित हाजी हाथी रिजर्व है। ठीक है, इसके लोकेशन आपने देख ली, यही यही होता है तैयारी का स्तर। ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी। और शुष्क पर्णपाती वन है, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट है, और यहाँ पे नदियाँ भी है। ठीक है, वो भी है, कौन सा यहाँ पे जलप्रपात है, ये सब चीज़ें पढ़नी चाहिए, कौन सा पठार है, कहाँ पे ये क्षेत्र है। ठीक है, ये ज़रूर देखना चाहिए आपको। आगे बढ़ते हैं, मैपिंग आपने देख ली इसकी। और जैसे हम नीलगिरी की बात करें तो नीलगिरी में भी चर्चा में रहा था कि जो एसी हाथी है, यहाँ का जो इनका आवास है, हैबिटेट है, वो लॉस हो रहा है, तो उसको लेकर नीलगिरी बाइस पर चर्चा में था। एक बार अगस्त्यमलई बाइस पर रिजर्व का क्वेश्चन आ चुका है, तो ये हमें ये देखना चाहिए कि नीलगिरी बाइस पर चर्चा में रहा है तो इसके अंदर कौन कौन से नेशनल पार्क है, कौन से अभ्यारण्य इसके अंदर है, कौन से टाइगर रिजर्व इसके अंदर है, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। वैसे मैंने यहाँ कोशिश की है कि यहाँ पे कौन सी चीज़ें चर्चा में, जैसे यहाँ पे पालघाट जो गैप है वो चर्चा में रहा है तो वो भी मैपिंग में मैंने डाल दिया। यहाँ पे नीलगिरी बाइसपुर की सारी डिटेल यहाँ पे डाल दी है। यही बनता है, टॉपिक कवर ऐसे ही करने होते हैं आपको। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखोगे पालघाट की पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और ये सारे दरे इसमें आपको, जैसे मैंने मैप वाले में बताया था, लेकिन यहाँ पे और बता रहा हूँ कि जब ये चीज़ें चर्चा में तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। कौन कौन सी यहाँ पे पहाड़ियाँ हैं, ये कर लेना आप, है ना, ठीक है। नीलगिरी बायोस्फीयर चर्चा में रहे तो आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है कि नीलगिरी बायोस्फीयर में और कौन सी चीज़ें हैं, क्योंकि क्वेश्चन ऐसा ही फ्रेम होगा। जैसे यहाँ पे मुदुमलाई नेशनल पार्क है, मुकुर्ती नेशनल पार्क है, ठीक है, सत्यमंगलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे तमिलनाडु में, ये सब तमिलनाडु के बाद में जैसे नागरहोल नेशनल पार्क है, बांदीपुर नेशनल पार्क है, ये कहाँ पे कर्नाटक में है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। ये देखो कितना दिया गया डिटेल में, ये आपको देखना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे मैप में भी, मैप में इसको कर लेना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आते हैं लगातार, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। जैसे इस साल ये एलिफेंट विस्पर चर्चा में रहा, तो हमारी जिम्मेदारी इन्वायरमेंट के टॉपिक से भी बनती है कि यार ये कहाँ मतलब ये फिल्माई गई थी, कौन से मतलब टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क में चर्चा में रहा था। तो जो दी एलिफेंट विस्पर है वो तमिलनाडु के मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में वहाँ पे इसको फिल्माया गया था, ये डॉक्यूमेंट्री एक। तो ऐसा डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं, ये मैंने पहले भी आपको हिंदू पढ़ाते समय बताया था। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, जैसे क्वेश्चन ये संरक्षित क्षेत्र का आ गया, वो जो अभी हम देख रहे थे उस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है पहले। बांदीपुर अभी जैसे पचास साल इसको पूरे हुए हैं प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व को, तो उसको लेकर बांदीपुर टाइगर रिजर्व चर्चा में था, ठीक है। इसको देख लेना, इसकी लोकेशन कहाँ कहाँ है वो देख लेना, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, ठीक है। ये किसका पार्ट है बांदीपुर, ये आपको देखना है। नीलगिरी बायोस्फीयर का भी ये पार्ट है, साफ साफ पूरी डिटेल आपको यहाँ मिल जाएगी, ये जरूर देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ इस बात को कि ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं कौन कौन से वन है, यहाँ ये क्यों डाला है मैंने, पहले ऐसे दो तीन क्वेश्चन आए कि इसको देख के ऐसा पूछा गया कि ऐसे वन किस मतलब नेशनल पार्क में या किस अभ्यारण्य में पाया जाता है, ऐसी डिटेल आ जाती है। जैसे नदियों को लेकर भी मिलान वाले जो आते हैं, कौन सा नेशनल पार्क कौन सी नदी के मिलान करता है, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, याद रखना इस बात को। तो ये डिटेल ऐसे देखनी है, मैपिंग भी देखनी है, सब कुछ एक जगह आपका काम बन जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं जैव विविधता में ये चीज़ें, ये क्या है मतलब <laughs> देखो सिंपल सी, कभी कभी UPSC बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछता है। यदि आप न्यूज़पेपर देखते हो, यहाँ पे ये फ्रॉग माउथ क्या है, कॉपर स्मिथ बारबेट क्या है, ठीक है। तो ये पक्षी की प्रजाति है, तो ये देखने हैं कौन सा पक्षी है, कौन सी मछली है, बार बार वही क्वेश्चन बनते हैं उसी दृष्टिकोण से, ठीक है। आगे देखते हैं, जैसे ये पेलिकन है, मैंग्रोव और नमक दलदल में ये पाया, पेलिकन, पेलिकन चर्चा में रहा ये मैंग्रोव वनों में, ठीक है। तो इसको देख लेना आप, पेलिकन क्या है, पक्षी है, <laughs> ठीक है। एक ये भी पक्षी, इसका नाम देख लेना, यहाँ पे कोरमारेंट्स है, ये स्पॉट बिल्ड पेलिकन, पेलिकन है, ठीक है। आयुषन की कौन सी कैटेगरी है, तो ये यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन आपसे सोल्व करवा देगा कि जैसे ऐसे क्वेश्चन आ गए कि ये पेलिकन क्या है, या पहले हमने पिट्टा ये देखा, तो ये आराम से आप इनको देख के कवर कर सकते हो, ठीक है। सारी डिटेल इसमें दी गई है। और कहाँ पे ये पाया गया, तो आंध्र प्रदेश में जैसे कोलेरू झील है, ये क्वेश्चन हमने देखा था, कोलेरू झील वाला ये क्वेश्चन आ चुका है पहले, ठीक है। इस साल देख सीडीएस वाली एग्जाम है, सीडीएस का मैंने आपको सोल्व करवाया था, तो वहाँ पे ये पुलिकट लेक और कोलेरू का क्वेश्चन आ चुका था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रामसर साइट्स को लेकर चर्चा में मामला बनता है अक्सर, आपने देखा रामसर साइट्स के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये अभी जैसे प्रोजेक्ट टाइगर की 50वीं वर्षगांठ हुई थी, तो ये रिसेंटली काफ़ी चर्चा में रहा था, जब पेपर हो सकता है उसमें बन रहा हो तो ऐसा क्वेश्चन आपके आ सकता है आराम से, ठीक है। आगे देखते हैं, जैसे ये इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्या क्या काम करता है इसकी, ये अभी हाल ही में जैसे भारत ने इसको प्रपोज किया था, आप, आपको पता होगा ही, ये काफ़ी चर्चा में रहा है, ठीक है। ये अभी बना नहीं बना भी श्योर नहीं हूँ मैं, ठीक है। ये संगठन वैसे चर्चा में रहा था, इसका उद्घाटन तो कर दिया गया था, ठीक है। भारत भारत ने सात प्रमुख जो बड़ी बिल्लियाँ हैं उसको लेकर इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस नामक एक वैश्विक संगठन निर्माण का प्रस्ताव दिया है, अभी शायद ये हो भी गया है, ठीक है। जैसे ये पहले आया था 2000 कब आया था क्वेश्चन ये जो बारह सिंगा का क्वेश्चन है, कहाँ पाया जाता है, तो इस साल जो चर्चा में रहा था ताल छापर वाला जो ब्लैक ब्लैक डियर है ना, वो काफ़ी चर्चा में रहा था। ये यहाँ पे मैंने लगा दिया साथ में कि जैसे पहले क्वेश्चन आया, इस साल ब्लैक बक जो है इसको लेकर आया, तो ये कहाँ, इसकी कौन सी कैटेगरी है, याद रखना। जब तीन चार स्टेटमेंट बनेंगे तो ऐसा बनेगा आयुष्मान की कौन सी कैटेगरी है, भारत में ये कहाँ पाया जाता है, किस मतलब कोई नेशनल पार्क है या कोई अभ्यारण्य है वहाँ पाया जाता है, इसको लेकर आ सकता है, ठीक है। तो इसकी जानकारी यहाँ पे पूरी दे दी गई है, ठीक है। ये राजस्थान में ब्लैक बक जो ताल छापर में पाया जाता है, चूरू जिले में राजस्थान के, वहाँ पे काफ़ी पाया जाता है। यहाँ पे दोबारा से ये चर्चा में था, इस साल काफ़ी चर्चा में रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखना ताल छापर, यहाँ पे काला हिरण पाया जाता है, याद रखना, इसको लेकर क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। पूरी डिटेल है, मैपिंग आप देखना ताल छापर कहाँ पे, क्योंकि देखो यहाँ पे देखना आप, जब ये क्वेश्चन आया था तो ताल छापर इसके ऑप्शन में था, <laughs> ठीक है, मुदुमलाई इसके ऑप्शन में। तो देखो मेरा पढ़ने का तरीका ये कि जैसे इस साल ये क्वेश्चन आ गया, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का आ गया, तो आगे के तीन ऑप्शन के बारे में मुझे अध्ययन करना चाहिए। और अपनी वाली जो पीवाईक्यू है ना, उसमें सबसे अच्छा काम यही किया हमने कि मैंने आपको पहले भी कितनी बार बताया कि ये क्वेश्चन तब रिपीट हुआ था, इसके ऑप्शन ऐसे आ सकते हैं, ये फिर से ऐसा बन सकता है, ये पीवाईक्यू में हमने बताया ऐसा, तो आप जरूर देख सकते हो। अभी भी आपने नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मतलब ताल छापर में जैसे काला हिरण के अलावा यहाँ पे एक स्टेपी ईगल भी पाया जाता है, ठीक है, उसकी डिटेल भी यहाँ पे दी गई है। आगे बढ़ते हैं, जैसे ये बोट, बोटानिकल गार्डन है, ठीक है, ये किस में आता है, ये हमने जैसे अभी थोड़े दिन पहले हिंदू पढ़ाया था आपको, जैसे पृथ्वी दिवस है, अभी सीडीएस में चार दिवस आ गए थे, पृथ्वी दिवस आया था, मृदा या मातृभूमि ऐसे कुछ, जल दिवस है, वेटलैंड दिवस है, ये आ गए थे। तो UPSC Pre में भी आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चन, थोड़ा सीरियस रहना, दिवस को लेकर मैंने काफ़ी आपको बताया भी है। तो ये आप जैसे डायग्राम समझना, ये काम का, ये बेसिक ये बेसिक इन्वायरमेंट इकोलॉजी है। तो ये बेसिक जैसे जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी उसका ये टॉपिक है, जिसमें जैविकता संरक्षण से लेकर पूछ जाते हैं कि कौन सा इन सिटू है, कौन सा एक्सिटू है, तो ये आप देख लेना, ये क्वेश्चन बन जाते हैं। अर्थ डे कब मनाया जाता है, इसकी थीम क्या है, वो आपको जरूर देखना है। आगे बढ़ते हैं, फिर से क्वेश्चन वही आता है कि कौन सी समस्याएं हैं उनको लेकर क्वेश्चन आता है।
ठीक है, अपना नेशनल पार्क है, ये हमारा पढ़ने का तरीका होना चाहिए, ठीक है, जो हम लगातार ऊपर बता भी रहे हैं आपको, ये देखना है आपको। इसके अलावा जैसे इस साल चीता काफ़ी मतलब चर्चा में रहा है, हो सकता है मतलब ये क्वेश्चन बन जाए, वैसे कम संभावना UPSC बहुत ज़्यादा हाईलाइट को तो नहीं पूछता है, बहुत कम पूछता है, लेकिन फिर भी हमें पढ़ना है यार, मतलब क्वेश्चन बन सकता है। कुनो नेशनल पार्क को लेकर कैसा भी क्वेश्चन सेट हो सकता है इस साल। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आ सकता है तो डिटेल भी यहाँ पे कुनो नेशनल पार्क का यहाँ पे डिटेल आपको मिल जाएगी, लोकेशन आपको मिल जाएगी। और <clears throat> इसके अलावा जैसे ये काफ़ी चर्चा में रहता है, कौन सा जैसे एक सिंह का जो राइनो है काफ़ी चर्चा में रहता है, कहाँ सबसे ज़्यादा पाया जाता है, असम में पाया जाता है। यहाँ पे जैसे काजीरंगा के अलावा पोबितोरा जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वहाँ पे भी पाया जाता है। कई बार तो सामान्य आ जाते हैं कि पोबितोरा कहाँ पे है, असम में, अरुणाचल प्रदेश में कहाँ पे है, सिंपल सिंपल वाले क्वेश्चन भी बन जाते हैं, ठीक है। तो पोबितोरा यहाँ पे असम में है और ये जानकारी आपको अच्छी मिल जाएगी यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे जैसे जो भारतीय राइनो है उसकी उसकी जानकारी है कि कहाँ कहाँ पाया जाता है, इसकी क्या विशेषताएं हैं, कौन सी आयुष्मान कैटेगरी में है ये, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है, ये देखना है। जैसे लेटेस्ट इनकी जो इनकी गणना देखी गई थी कि भारत में कितने पाए जाते हैं गेंडे, ठीक है, एक सिंह का जो भारतीय गेंडा है वो कितने पाए जाते हैं, ये जानकारी आप देख सकते हो। क्योंकि क्वेश्चन जैसे कई बार ऐसे सेट होते हैं, जैसे आप देख रहे हो ना, नदियाँ, नदियों के साथ में नेशनल पार्क है, तो ये जो मैंने जो आपको पढ़ाया ना उसमें मैंने कोशिश की कि नदियाँ, पहाड़, पर्वत, जो भी चर्चें, झरने, सब आपको यहाँ साथ में डाल दिए, ठीक है, वो देखने को मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, जैसे फिर से वही क्वेश्चन आते हैं कि कौन सी <laughs> इन्वायरमेंट के दृष्टिकोण से चीज़ें चर्चा में रहती है, उनके क्वेश्चन हैं। कोयले की जो पॉल्यूशन या इनको देख के क्वेश्चन आप देख सकते हो, ठीक है। <clears throat> जो अपना 1972 जो है वन्य सुरक्षा अधिनियम है उसको लेकर क्वेश्चन सिंपल सा क्वेश्चन आया था, तो इस बार ये चर्चा में था, इसमें संशोधन हुआ है तो ये देख लेना, वेरी वेरी मोस्ट में ये भी थोड़ा सा आप गूगल करना इसको लेकर ना, मैंने इसमें शामिल करना भूल गया था मैं, तो ये देख लेना। जैसे कोई शब्दावली चर्चा में रही है तो उसका क्वेश्चन आ सकता है, इन्वायरमेंट से जुड़ी हुई कोई शब्दावली है उसका क्वेश्चन बनता है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन आया था पहले राष्ट्रीय मरुद्यान का क्वेश्चन आ गया था, तो ये कहाँ कहाँ है, इसका लोकेशन पता होना चाहिए कौन से जिलों में है, ठीक है, और क्या क्या वहाँ पे होता है। जैसे विशेषकर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को लेकर इस साल सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा है, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को आप देखो, जो डिटेल मैंने आगे लगा दी है। जैसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, इसके सामने बहुत सारी समस्या आ रही है। एक तो इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है, एक्चुअल में समस्या कहाँ पे आ रही है कि मुख्य रूप से ये क्या पाया जाता है, ये ज़मीन पर अंडे देता है, ठीक है, अंडे देता है, बच्चे देता है, थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं भी, शायद अंडे देता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक तो फिर आसानी से जो इनके शिकारी है वो उनको नष्ट कर देते हैं, और एक समस्या जो आ रही है कि जैसे ये कम ऊंचाई पर उड़ पाते हैं, भारी पक्षी है ना, तो वहाँ पे जो बिजली की लाइनें हैं उनसे टकरा कर दुर्घटना होती है, काफ़ी ज़्यादा मारे जाते हैं। जैसे पाकिस्तान वाले क्षेत्र की तरफ क्या होता है, इनका अवैध शिकार भी होता है, जैसे इसमें दिया भी हाई वोल्टेज जो लाइन है उनकी वजह से काफ़ी संकट यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था इस साल, सुप्रीम कोर्ट का भी एक डिसीजन आया था इसमें कि थोड़ा किया जाना चाहिए, एक आदेश दिया गया था कि सुधार किया जाना चाहिए, काफ़ी मामला बनता है। और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है ये भी आपने देख लिया, क्रिटिकल इंडेंजर्ड है ये, विशेषकर राजस्थान और गुजरात के थार क्षेत्र और कच्छ क्षेत्र में ये पाया जाता है, ठीक है, ये देख लेना। और आगे बढ़ते हैं, इनको बचाने के लिए बर्ड डाइवर्टर की बात की गई थी। बर्ड डाइवर्टर क्या होता है, आ, मतलब ऐसा चमकीला कोई एक चीज़ होती है जो उस पर तारों पे लगा देते हैं ताकि पक्षियों को दूर से दिख जाए कि वहाँ पे तार है, वो टकराए नहीं उनसे, है ना। तो ये भी चर्चा में रहा था एक बार काफ़ी। और ये सारी इसकी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की क्या है सारी डिटेल, कौन सी आयुषन कैटेगरी है, कौन सी साइट्स कैटेगरी है, कौन सी भारत में है, ठीक है। इसका पारितंत्र जैसे घास पारितंत्र में है, ये भारत में कहाँ कहाँ पाया जाता है, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। खतरा भी यहाँ पे दे दिया, यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। और ये विशेषकर जैसे आप कह सकते हो जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वो इसका घर है, आप कह सकते हो इजीली। यहाँ पे इस क्षेत्र में ही पाया जाता है, याद रखना, ये इस क्षेत्र में पाया जाता है, विशेषकर इस क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है। फोटो भी आप देख सकते हो। इसको हम राजस्थान में गोडाउन बोलते हैं, ठीक है ना, क्योंकि राजस्थान का ये राज्य पक्षी भी है, ठीक है, गोडाउन बोलते हैं। हमारी तरफ नहीं पाया जाता, ये वेस्टर्न जो राजस्थान है उस तरफ पाया जाता है, हमारी तरफ नहीं देखा हमने। जैसे मैं शेखावटी क्षेत्र से आता हूँ राजस्थान में, ठीक है, वहाँ पे हमने नहीं देखा इसको खेतों में। तो ये डिटेल होगी आपकी। ये फिर से वही टाइगर रिजर्व चर्चा में था, उसका क्वेश्चन बन गया। तो जैसे पक्षियों की इनकी गणना होती है कई बार, तो वहाँ से नई नई पक्षी निकल के आते हैं और UPSC उन्हीं को लाइक करता है, फिर पक्षी मछलियाँ ये आपको पूछ लेता है। तो जैसे ये वुड वुड फिकर है, इसके बारे में आप तस्वीर देख लो, इसकी नाम भी देख लेना कि ये पक्षी है या मछली है। <laughs> कई बार ऐसे क्वेश्चन सिंपल वाले होंगे, है ना, ठीक है। पढ़ते समय थोड़ा सा हंसी मजाक चलना चाहिए, नहीं तो लेसन वैसे भी बोर हो रहा है, आपको लग रहा है क्या पढ़ रहे हैं हम, ठीक है, मुझे भी ये लग रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है। काफ़ी लंबा ये लेसन होने वाला है और अभी तक मेरा गला थक चुका है पूरा, लेकिन आज मुझे ये वीडियो अपलोड करना ही है तो वीडियो बनाना है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं बाकी कौन सी चीज़ें, जैसे सुंदरबन टाइगर रिजर्व या बाईसपुर रिजर्व चर्चा में रहा था, उसका लोकेशन और मैप आपको पता होनी चाहिए। जो जी यहाँ पे जो गणना में जो पक्षी चर्चा में है वो भी आपको देखने चाहिए, ठीक है। डिटेल में आपको सारा मिल जाएगा, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान की सारी डिटेल मैं पढ़ाऊंगा नहीं दोबारा से, क्योंकि इनको पढ़ाना वैसे भी ठीक नहीं रहेगा, ठीक है। जैसे क्वेश्चन कैसे आते हैं कि जैसे इसमें दिया कि पूर्णतया शीतोष्ण अल्पाइन कटिबंध है, तो मैंने आपको जब नेशनल पार्क की मैं आपको बता रहा था डिटेल में, तो वहाँ पे मैंने ये भी लिख दिया कि कौन सी वनस्पति यहाँ पे पाई जाती है, ताकि आपके लिए करना बहुत आसान हो जाए। ऐसे ही क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन सीधे सीधे नहीं आते हैं, अलग हटके आते हैं, थोड़ा सा आपको लॉजिकल वे में सोचना पड़ेगा क्वेश्चन को हैंडल करने के लिए, ठीक है। तो जैसे ये टाइगर, जैसे यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में कुछ टाइगर रिजर्व ऐसे चर्चा में रहते, उस दौरान ये देखा गया था यहाँ पे कि जैसे नामदफा टाइगर राष्ट्रीय उद्यान जो है या टाइगर रिजर्व चर्चा में रहा था, ठीक है। यहाँ पे कुछ अवैध गतिविधियां हो रही थी, उनकी जांच के समय ये पाया गया था, कुछ यहाँ पे चर्चा में रहा था अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान आपको सारी डिटेल देखनी चाहिए, क्योंकि इसका भी एक क्वेश्चन आ चुका था पहले, कौन सी नदियाँ यहाँ पे बहती है, कौन सी वनस्पति यहाँ पे है, ये यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल है, ठीक है। वनस्पति में इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कौन कौन सी वनस्पतियाँ यहाँ पे पाई जाती है, कई टाइप की वनस्पतियाँ यहाँ पे पाई जाती है, ठीक है।
क्वेश्चन भी इनका आ चुका था पहले। नील कुरुंजी अभयारण्य आ सकता है क्वेश्चन, ये भी काफ़ी चर्चा में रहता है। इसको बनाने की बात चल रही थी लेकिन अभी शायद ये हुआ नहीं है। तो जैसे नील नील कुरुंजी जो क्या है, जो <clears throat> जो फूल है वो खिलते हैं बारह सालों में लगभग, आपने सुना होगा। कहाँ ये पाए जाते हैं याद रखना, कई बार ये सिंपल सा क्वेश्चन आ जाएगा किन किन राज्यों में ये पाया जाता है, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। तो नील कुरुंजी के बारे में पूरी जानकारी है यहाँ पे। और ये कहाँ कहाँ, ये सोलह वन जो पश्चिमी घाट के हैं वहाँ का इंडेमिक है, स्थानिक है, याद रखना। और ये बारह वर्ष में एक बार खिलता है, ये काफ़ी चर्चा में रहता है, ठीक है। और और भी सारी यहाँ पे जानकारी है कहाँ कहाँ पाया जाता है, इसकी और क्या विशेषताएं हैं, क्यों ये नील नीला इसका नाम रखा गया है, ये सब आपको मिल जाएगा। जैसे ये जीव जंतु का भी चर्चा में रहते हैं, प्राकृतिक रूप से कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। हम बायो अभी नीलगिरी बायोस्फीयर पढ़ के आए थे ऊपर, क्वेश्चन ऐसे आता है, अगस्त में अगस्त्य मलई पहले आ गया कि इनमें कौन कौन सा है। जैसे ये क्वेश्चन आराम से हैंडल होता है, यदि आपको एक पता होता, सिंदूर ने वन्य जीव अभयारण्य पता होता तो ये क्वेश्चन आराम से टिक लगाते आप। जैसे अभी हम नीलगिरी का पढ़ गए हैं ऊपर है ना, तो UPSC इतना टफ नहीं पूछता, UPSC जानता है कि आप रट नहीं सकते इतनी चीजें। UPSC बस थोड़ा सा ये देखता है कि कौन सी चीजें चर्चा में रही है, मैं थोड़ा सा ये पूछ लेता हूँ। तो आप यदि थोड़ा बहुत भी देख के चलते हो तो आपका क्वेश्चन बन जाएगा। आगे देखते हैं, जैसे मुदुमलाई काफ़ी ज़्यादा इस साल मुझे तो एकदम टिप्स हो गया। मुदुमलाई जो नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है, ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में, किसका पार्ट है, नीलगिरी बायोस्फीयर का पार्ट है। ये काफ़ी चर्चा में रहा इस साल, बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है, तो इसको देख लेना। मेरे हिसाब से ये वेरी मोस्ट कैटेगरी में है, इस बात को ध्यान रखना, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है, क्योंकि सारी डिटेल मैंने यहाँ पे इसकी डाल दी है, ठीक है। जैसे कई बार कछुओं की जो प्रजातियाँ हैं, कछुओं जीव जंतुओं को लेकर ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने चाहिए। तो जैसे ये फ्रेश फ्रेश वाटर टर्टल है, उनके बारे में यहाँ पे काफ़ी जानकारी आपको मिल जाएगी कि कौन से कछुए कहाँ पाए जाते हैं, इनमें अंतर भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे टर्टल और टोर्टाइज में अंतर भी आप थोड़ा सा इसको देखना पढ़ना तो आराम से आप आराम से इसको देख सकते हो, कौन सी कैटेगरी में है, कौन सा कछुआ कहाँ कहाँ पाया जाता है, कौन से अभ्यारण्य में पाया जाता है, ये भी सारे बिल्कुल जानकारी आपको यहाँ मिल जाएगी, ठीक है। आयुष्मान कैटेगरी उनकी कौन सी है वो भी देख लेना आप। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। साइट्स के बारे में, इनके बारे में हम ऊपर जान चुके हैं, ठीक है। अभी जैसे हाँ साइट्स का जैसे ये हुआ है, कोप नाइनटीन हुआ है पनामा में, ठीक है, अभी नवंबर 2022 में हुआ है, तो थोड़ा सा ये चर्चा में रहा तो इस साल हो सकता है ऐसा क्वेश्चन फ्रेम हो जाए। टर्टल जो सर्वाइवल अलायंस है, ऑर्गेनाइजेशन है, आते हैं, कब इसकी स्थापना हुई, 2001 में स्थापना हुई थी। ये आयुषन के साथ मिलकर काम करता है, कछुओं बचाने का काम करता है, इसका टारगेट है ये, ठीक है। और जैसे ट्रैफिक है, जो ट्रैफिक संस्था है, ये हमने देखा पहले, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ आयुषन का है, कब इसकी स्थापना हुई थी हमने देख लिया था। वाइल्ड लाइफ जो क्राइम कंट्रोल ब्यूरो है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये सार्वजनिक निकाय, ये नहीं किसी एक्ट से बना है, कौन से मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट जो है उस मंत्रालय में है, 2007 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसका कहाँ पर है, ठीक है। इसका मोटो क्या, सीमा पार पर्यावरणीय अपराध से लड़ना, वन्य जीवों की तस्करी की रोकथाम का काम है। इसके कई सारे ऑपरेशन है, जैसे ऑपरेशन सेव कुरमा कब चलाया गया था, ऑपरेशन टर्ट शील्ड, ये वेरी वेरी मोस्ट में याद रखना, वेरी वेरी मोस्ट में ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अरीबाड़ा, ये जैसे इसका है ओलिव रिडले कछुआ, इनका बहुत ज़्यादा संभावना है इस साल, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है इस साल। पहले मैंने इसका डायरेक्ट क्वेश्चन देखा नहीं है, तो मुझे ऐसा लग रहा है इस साल इसका क्वेश्चन बन सकता है। तो ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, कहाँ इसका अरीबाड़ा है, ठीक है, कहाँ पर ये अंडे देते हैं, ठीक। तो ये उड़ीसा में जो रुसोकुल्या जो रिवर है वो भी चर्चा में रही थी इसको लेकर, ये देखना है आपको। गहिर माता जो बीच है वहाँ का, ठीक है, वो ये चर्चा में रहा था। तो अरीबाड़ा किसको कहते हैं आप जानते हो, जहाँ पे ये एक साथ अंडे देते हैं, नेस्टिंग, मास नेस्टिंग इनकी साइट होगी, ठीक है। ये तो अंडे देते हैं, कंफर्म है, अंडे पड़े हैं। देखो यहाँ पे <laughs> कई बार ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि बच्चे देते हैं अंडे देते हैं, ये भी आप देख लेना, सिंपल, ठीक है। क्योंकि यार सब चीज़ें सबको नहीं पता होती, आप मान के चलो, टेंशन मत लेना कि आपको ये चीज़ नहीं आ रही थी, मुझे भी नहीं पता, ठीक है, पढ़ के पता चलता है कि हाँ ये अंडे देते हैं या बच्चे देते हैं, क्योंकि कई टाइप के ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ओलिव रिडले कछुओं के बारे में यहाँ पूरी जानकारी कि मांसाहारी होते हैं, कहाँ इसका हैबिटाट है। देखो हैबिटाट के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये ठंडे पानी में पाया जाता है या गर्म पानी में पाया जाता है, तो ये गर्म पानी में पाया जाता है, याद रखना। और इसकी सारी डिटेल की विश्व में कहाँ पाया जाता है, देखो इस मैप को देख के क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि ये देखना आप ज़्यादातर जो कछुए कहाँ पे आप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में देखोगे। आप देखो ऊपर यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, बीच वाला जो रीजन है उष्णकटिबंधीय प्रदेश, इसका मतलब इसका हैबिटाट कहाँ पे गर्म पानी वाला है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। और विश्व में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कई बार तो ऐसा हो जाता है कि ये पूर्वी तट पर पाए जाते हैं या पश्चिमी तट पर पाए जाते हैं, ये भी सारे इस मैप को देख के समझ लेना। और भारत में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, देखो भारत का मैप देख के तो ऐसा लगता है लगभग भारतीय तट पर पाए जाते हैं, कई बार ऐसा क्वेश्चन बन जाएगा। और आप जो चीट कोड पड़ गया है कि ये भारत के सभी तट पर पाया जाता है तो आप उसको गलत कर दोगे, ऐसा नहीं, मैप तो ये दिखा रहा है कि यार ये भारतीय सभी तट पर पाया जाता है, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ, देखो यहाँ पे बहुत सारी नदी चर्चा मेरी, रुसुकल्या, देवी, महानदी, ये लोकेशन जो चर्चा मेरे गहीर माता, ये देख लेना आप, देख के जरूर जाना। भारत में सर्वाधिक यहीं पर ओलिव रिडले आते हैं, अंडे देते हैं और वापस चले जाते हैं अपने अंडों को छोड़ के, फिर जो बच्चे होते हैं वो पानी में फिर वो यात्रा पर निकल जाते हैं, ऐसा होता है, ठीक है। और ये कौन सी कैटेगरी वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। देखो सिंपल वही क्वेश्चन है, कोई कौन सी जीव जंतु कहाँ कौन सी नदियों में पाए जाते हैं, कौन से टाइगर रिजर्व नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, ये सब मिलान वाले वही क्वेश्चन आ रहे हैं लगातार, ठीक है। माइक्रोबीट्स ये दो तीन बार क्वेश्चन आ चुका है प्रदूषण को लेकर। थीम देखो, थीम UPSC रिपीट कर रहा है, UPSC बार बार बोल रहा है तुम इससे ज्यादा कुछ पढ़ो ही मत, पांच सात जो थीम है पकड़ के रखो इनको, ठीक है। जैसे ये हिमालयी बिच्छू बुट्टी है, ये एक बार क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। इसको बिच्छू बुट्टी को समझ गए सब लोगों ने, क्योंकि ये चीट कोड चलते हैं ना, <laughs> आपको काफ़ी बताते हैं, ठीक है। मैं नहीं बताता हूँ आजकल, पहले मैं कुछ समय मैंने वीडियो बनाए थे, लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ ये तरीका सही नहीं है। तरीका सबसे बढ़िया है कि थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन और थोड़ा सा लॉजिकल वे में आप काम करो, कॉमन सेंस के साथ काम करो, ज़्यादा चीट कोड में विश्वास नहीं करना चाहिए, मेरा मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि आप मेहनत करते हो तो वैसे भी आपका एक तरीका हाथ लगता है, अपना तरीका होता है, आप बार बार पीवाई को सोल्व करके अपने तरीके सीख सीख सकते हो। जैसे आपको आजकल बहुत सारे चीट कोड की ये पीडीएफ फाइलें आपको इधर उधर मिलती है, तो आप देख सकते हो, वो आपकी मर्जी, मैं नहीं बोलूँगा कि आपको देखना ही नहीं देखना, ठीक है। वो मैं जैसे मैं मुझे देखना हो तो मेरे विवेक पर डिपेंड करता है कि मुझे ये देखना है नहीं देखना, वो आपको देख लेना। लेकिन ज़्यादा मजा क्या है कि 10 साल के पेपर खुद निकालो, खुद के अपने वो बनाओ, फिर अपनी एक ओपिनियन बनाओ, खुद के चीट कोड बनाओ। कहने का मतलब है कि एक तरीका हाथ लगेगा, लेकिन 100% ऐसे तरीके सही नहीं होते हैं। तो जैसे ये क्वेश्चन है, जैसे इसकी बात करूँ, शायद ये मैं पेपर अटेम्प्ट ले रहा था उस साल, प्री निकला भी था 2019 का ये है ना, तो प्री निकला था, तो मैंने बिच्छू बूटी देखा, तो मैंने भी भाई इसको यही किया कि ये कहीं ना कहीं जड़ी बूटी से, दवाइयों से संबंधित है। तो इसमें दवाई वाला एक ही मामला बन रहा था, औषधि वाला ये, तो मैं ये करके आया था, आंसर इसका निकला डी। <laughs> ठीक है, तो ऐसे चीट कोड के चक्कर में कभी कभी गलतियाँ हो जाती है, तो थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि कौन सी चीज़ चर्चा में वो इससे अच्छा हम देख लें। जैसे ये ये कौन सी हिमालयन जो, जो नाम रहा है बिच्छू बूटी जो है, बिच्छू बूटी चर्चा में रही, तो इस बार भी हिमालय के 3-4 जो है औषधीय पौधे जो आयुषन रेड लिस्ट में शामिल हुए हैं, तो ये हमें देख लेना चाहिए। इनका नाम आ सकता है कि इनका क्या है, मतलब एटलीस्ट नाम देखे जाएं। जैसे यहाँ पे नाम तो अजीब से इनके, मीजोट्रोपिस पेलेटा, ठीक है, क्रिटिकल इंडेंजर इसको रखा गया है। ये एक बारहमासी झाड़ी है, उत्तराखंड का स्थानिक है, ये एंटीऑक्सीडेंट है। देखो ये बन जाएगा कि ये मीजोट्रोपिस पेलेटा ये कहाँ का एंडेमिक है, इसमें क्या क्या गुण पाए जाते हैं, वेरी वेरी मोस्ट में है ये, याद रखना, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है, तो ये डिटेल आप देख लेना। एक है फ्रिटिलोरिया सीरोहासा, थोड़े अजीब से नाम है लेकिन देख के जाओगे तो आसान लगेगा, फिर मतलब तुक्केबाजी करने से आसान है कुछ देख के हम जाएं। तो इसमें सारी डिटेल भी आपको दी है कि क्या क्या इनमें गुण पाए जाते हैं। ऐसा मुझे लगता है कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं, इनकी तस्वीर भी देख लो आप, तो आ सकता है क्वेश्चन, ये ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये आप जो अपनी वन वाली जो आती है रिपोर्ट आती है 2 साल से है ना, वो देख के जाना थोड़ा सा कि कौन से क्षेत्र में वन है, क्योंकि लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था उस साल, ठीक है। मीथेन हाइड्रेट है, मीथेन हर साल कोई कोई ना कोई क्वेश्चन बनता है मीथेन का। तो ये जैसे आपकी मतलब थीम में आती है कि जब भी आप ये देखते हो ग्लोबल वार्मिंग में या ग्रीन हाउस गैस देखते हो तो ये देखना चाहिए। लास्ट 2022 में मीथेन का क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो फिर से वही बात है ना, ये फिर से चर्चा में है, लास्ट ईयर 2022 में भी यही क्वेश्चन था। रामसर कन्वेंशन आर्द्रभूमि इनका जरूर देखना चाहिए, वेटलैंड वगैरह आप बेसिक जो एनसीईआरटी पढ़ते हो या बेसिक जो आप जो बुक पढ़ते हो उसमें से आपको कवर करना पड़ेगा ये, ठीक है। हाइड्रोजन सीएनजी फिर से आ सकता है इस साल, काफ़ी ये चर्चा में रहा, इसको लेकर मैंने भी कुछ आर्टिकल यहाँ पे लगा दिए हैं, ग्रीन हाइड्रोजन में महाशक्ति कैसे बने, तो ये मैं पढ़ूंगा नहीं, ये डिटेल आपको देखना पड़ेगा। पूरी एक आर्टिकल था द हिंदू में, वो मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया जो भारत से जुड़ा हुआ था, ठीक है। इसी तरह से जैसे जो हरित हाइड्रोजन मिशन है ये काफ़ी चर्चा में बहुत ज़्यादा है, तो इसको भी आप थोड़ा सा देख लेना, इसकी डिटेल भी आपको पूरी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। कौन सी हरी है कौन सी काली पीली है जो हाइड्रोजन है वो भी आप देख के जाना, हो सकता है ऐसे क्वेश्चन बन जाए, ऐसा क्वेश्चन भी ध्यान रखना, ठीक है। ये बनेगा क्वेश्चन कि इनको क्या फिर क्या इससे मतलब जब ईंधन उपयोग लेते तो क्या बचता है लास्ट में, ठीक है, वो क्वेश्चन भी आ सकता है ऐसा। हाइड्रोजन फ्यूल सेल का क्वेश्चन पहले बहुत पहले आ चुका था और अभी भी इस साल भी काफ़ी चर्चा में रहा है। तो ये green hydrogen, brown hydrogen, grey hydrogen, ये थोड़ा सा देख के जाना, हो सकता है क्वेश्चन फ्रेम हो जाए। 2-3 साल से चर्चा में, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, जैसे हम कन्वेंशन की बात कर रहे थे, भारत का पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है, ये क्वेश्चन आ गया था। तो ये थीम पकड़ लो, जैसे ई एस जेड इस साल चर्चा में रहा था दोबारा से, तो ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो ई एस जेड कौन इसको नोटिफाई वगैरह करता है, केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा अधिसूचित है और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत विनियमित है। हालांकि ईपीए में ई ई एस जेड शब्द का उल्लेख नहीं है, तो यूपीएससी ये पूछता है कि ई से ई एस जेड शब्द का उल्लेख किया गया है वहां पे, तो वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ये वेरी वेरी मोस्ट में, ये भी ध्यान रखना, इसको भी देख लेना आप। आगे जैसे वही ठोस अपशिष्ट प्रबंधन को लेकर क्या क्या भारत में इनिशिएटिव ली गई है, वो क्वेश्चन आ सकता है। लास्ट 2018 की थीम देखते हैं कि ये सिंपल वाले क्वेश्चन आते हैं, तो बेसिक जो ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, मतलब जैसे ये हमारा वाला है मरुस्थल क्षेत्र में जो हमारे खेतों में आपने वीडियो में देखा होगा कई बार खेजड़ी वगैरह, उसमें यही चीज़ें होती है, तो ये क्वेश्चन आ गया था बेसिक। राष्ट्रीय हरित जो एनजीटी इसका क्वेश्चन आ गया था, एनजीटी साल भी चर्चा में रहा है, तो इसका क्वेश्चन जैसे किस प्रकार चर्चा में रहा देखा देखना पड़ेगा। तो एनजीटी इस साल जैसे केरल की दो रामसर साइट है, बार बार एनजीटी बोल रहा था केरल को कि इनको आपको थोड़ा संरक्षण देना चाहिए, लेकिन जब नहीं किया गया तो एनजीटी ने क्या दस करोड़ की पेनल्टी लगाई उस पर, तो ये चर्चा में था। तो एनजीटी के बारे में बेसिक जानकारी होनी चाहिए, कब इसकी स्थापना हुई थी, कौन से एक्ट के तहत बनाई, ये वैधानिक है कि नहीं, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी। और इसकी संरचना भी देख लेना, कितने इसमें सदस्य होते हैं, क्या क्या इसका काम होता है वो देख लेना, पूरी डिटेल मिलेगी आपको, ठीक है। और ये चर्चा में रही थी, इसीलिए चर्चा में रही थी वेबनाड और एक और लेक थी वो चर्चा में रही थी, तो इनकी लोकेशन कहाँ पे है ये, ठीक है, केरल राज्य में है वेबनाड। और भी यहाँ पे कौन कौन सी मतलब नदियाँ, झीलें, द्वीप वगैरह वो चर्चा में रही थी, वो एक अष्टमुडी, ये दो झील चर्चा में रही थी, और ये वेटलैंड भी है, तो इनका आ सकता है मिलान वाला क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नदियों का थोड़ा बालू खनन को लेकर इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है। तो इसी तरह एक चर्चा में था, केरल में कुछ द्वीप चर्चा में रहते ऐसे ही मतलब डूबने के कगार पर थे, तो उनका नाम थोड़ा सा पता हो तो बढ़िया है। जैसे यहाँ पे पे पेरिंगलम और चेरिया काडाऊ, थोड़ा सा नाम अटपटा हो सकता है पढ़ने में, तो आप देख सकते हैं उनको, हो सकता है ऐसा क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये, ये हरित अर्थव्यवस्था को लेकर क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन दोबारा भी आ सकता है। वही देखो प्रोसोपिस जूलीफोरा, ऐसे पादप चर्चा में रहते हैं, ठीक है। ये तो काफ़ी एनसीईआरटी में भी इसको लेकर काफ़ी मतलब चर्चा में था। तो इस साल कौन से और भी पादप है, इस साल भी एक लिस्ट आई थी, वो लगा दी मैंने यहाँ पे कि जैसे एक तो केरल में रहा था आक्रामक जो पौधा है उसको यहाँ पे हटाने के प्रयास चल रहे हैं कि उनको हटाया जाए, क्योंकि ये हमारे क्या होते हैं फिर स्थानीय जो पारितंत्र होते हैं उनके लिए खतरा है। तो इसका नाम था सेना स्पेक्टिबिलिस। ये क्वेश्चन आ सकता है दोबारा से कि एक सूची आ सकती है कि कौन कौन से जो है जो आक्रामक प्रजाति के पौधे हैं, और इनकी एक लिस्ट भी आई थी, तो इसमें कई नाम है, जैसे लेंटाना केमारा है, ठीक है, ऐसे ऐसे अलग अलग नाम की कुछ लिस्ट भी आई थी। यहाँ पे देख लेना कुछ आक्रामक प्रजाति, ये एक लंबी लिस्ट है, याद रखना, ये भी वेरी वेरी मोस्ट में है, इसको देख लेना आप पढ़ते समय, अलग अलग नाम है, क्योंकि इनमें से कौन सा आ जाएगा, कौन सा है या कौन सा नहीं है, ऐसे सूची बन जाएगी एक, ठीक है।
इसी तरीके से जैसे ये पहले भी एक तमिलनाडु में चर्चा में रहा था ये, अच्छा ये फिर से ये वही है सेना, ये काफ़ी चर्चा में है, तो देखो इस बार तो देख लेना इसको, सेना स्पेक्टाबिलिस, ये देख लेना, ये एक विदेशी पेड़ है, सजावटी, इसके पील, इसकी पूरी जानकारी यहाँ पे कहाँ का है, ये दक्षिण अमेरिका और मध्य अमेरिका से यहाँ पे लाया गया था। नीलगिरी में सिंगूर पठार है, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है, यहाँ पे चर्चा में रहा था, केरल में भी चर्चा में रहा है। तो ये देखो मुदुमलाई पीछा नहीं छोड़ रहा है, फिर से आ गया एकदम, ठीक है। लेंटना कैमरा अन्य भी है, खरपतवार नील, नीलगिरी क्षेत्र में है, ठीक है। मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है, लोकेशन और कहाँ कहाँ इसका मतलब है, कौन सी नदी है, कौन सी वनस्पति है, सारी जानकारी ऊपर भी देखी, यहाँ पे भी देख लेना दोबारा, ठीक है। जैसे ये कहाँ पे पाया जाता है, ये ऐसे पाए जाते हैं, रोडोडेंड्रॉन क्या है, दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में पाया गया, ये फूल है देखो, इसका क्वेश्चन आ चुका था पहले, ये फिर से चर्चा में है, ठीक है। क्या क्या समस्याएं ये सब दी गई है यहाँ पे। और जैसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि आप हिमालय में जाते हो तो कौन से पाए जाते हैं, तो आपको वो मिल जाएगा। यहाँ पे दे रखा है देखो ये रहा, इसको हिंदी में बोलते हैं बुरुंस, <laughs> पहली बार देखा है, ठीक है। 2014 में क्वेश्चन आ गया था ये, तो ये फिर से दोबारा फ्रेम हो सकता है। और याद रखना पुष्पा का डायलॉग याद रखना एकदम, ये बैठता है ऐसे ऐसे आपको नेचुरल रूप से आप सीख सकते हो चीज़ों को, है ना। आगे बढ़ते हैं, तो अपनी पीवाई को ऐसी बनी है, मैंने कुछ कुछ जगह अच्छी चीज़ें लगा रखी है ताकि आप पढ़ते समय इंजॉय कर पाओ पढ़ाई अपनी, ठीक है। आगे देखते हैं, प्रवाल भित्तियों के क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा आते हैं। जैसे 2022 में भी तो था ना बायोरोक जो वाला था प्रवाल भित्तियों को लेकर, <clears throat> तो लगातार क्वेश्चन बनते हैं, तो इस साल भी चर्चा में रहा है। प्रवाल भित्तियाँ जो है, विशेषकर जैसे ग्रेट बैरियर रीफ आपको पता होना चाहिए कहाँ है, उसकी लोकेशन, ये सब पता होना चाहिए, ग्रेट बैरियर ये लोकेशन है इसकी, ठीक है। और ये चर्चा में रहा था। और इनके संरक्षण के लिए क्या क्या चीज़ें होती है, जैसे क्रायोजेनिक पद्धति कैसे काम करती है इनमें। एक टेक्नोलॉजी और है जो ये क्रायोमेस, क्रायोमेस का पहले हवाई और कोरल, ये क्रायोमेस भी चर्चा में रहा था इसको लेकर, ठीक है। ये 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 आ सकता है, क्रायोमेस आ सकता है, याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, मुझे लग रहा है ये आ सकता है। तो क्रायोजेनिक रूप से जमे हुए मूंगा को संग्रहित किया जा सकता है और बाद में जंगल में उनको पुनः लगाया जा सकता है। वर्तमान प्रक्रिया में लेजर सहित परिष्कृत उपकरण की आवश्यकता होती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि एक नया हल्का क्रायोमेस सस्ते में निर्मित किया जा सकता है, प्रवाल को बेहतर ढंग से सुरक्षित होता है। क्रायोजेनिक क्या होता है? क्रायोजेनिक ऐसी टेक्नोलॉजी जो बहुत ही माइनस में, माइनस वन नाइन्टी सिक्स ऐसा कुछ है इसका, उसमें काम करता है, माइनस मतलब बहुत ज़्यादा माइनस डिग्री में काम करता है। तो ये टेक्नोलॉजी काम आ सकती है। मेश टेक्नोलॉजी, ये देखो आ गया ना यहाँ पे, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस पर काम करता है, पर कोरल लार्वा को स्टोर करने में मदद कर सकता है। बहुत बहुत वेरी वेरी मोस्ट में भाई साहब, ये ये देख लेना, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। काले प्रवाल भी चर्चा में रहे थे, काले प्रवाल कहाँ पे हैं तो ये ध्यान रखना, ये यहाँ पे चर्चा में रहे थे। फिर से जैसे मैं यदि इसको देख रहा होता तो मैं आपकी तरह स्टूडेंट अभी ये देख रहा होता तो मैं क्या देखता, देखो यहाँ पे तस्मान सागर कहाँ पे है, कोरल सी कहाँ पे है, अरफुरा सी कहाँ पे है, बांदा सी कहाँ पे है, ये भी देखता साथ में। ऐसा ही करना चाहिए पढ़ते समय, लोकेशन वगैरह देख देखना चाहिए।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये प्रवाल समुद्री वर्षा वन भी बोलते हैं इनको, कई बार क्वेश्चन आता है ऐसा, ठीक है। मोमेंटम फॉर चेंज वही इनिशिएटिव है, ठीक है, तो इनिशिएटिव का क्वेश्चन बन सकता है। तो फिर से जैसे भारत, भारत में भी कौन से ऐसे इनिशिएटिव लिए गए उनको भी यहाँ पे मैंने बता दिया है, ठीक है। तो लास्ट में जो चीज़ें मैंने जोड़ी है वो है वैल्यू एडिशन। क्वेश्चन यहाँ पे ऐड नहीं किए, लेकिन इन्वायरमेंट को लेकर और बहुत बहुत सारी कौन सी चीज़ें ऐड की है वो इस फाइल में आपको लास्ट मिल जाएगी। कुछ इंपॉर्टेंट होता तो बताता हूँ, जैसे आपको ये देखना चाहिए वन्य, जैसे सिंपल सा पूछा है पाकोई वन्य वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो ये लिस्ट में हमने पूरी ऊपर देखी है, ये आपको देखना चाहिए कंटिन्यूसली, ठीक है। ठीक है, ये कौन से पादप रोग फैलाते हैं, इनमें से बहुत आसान क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन लगातार आते हैं, ठीक है। ये भी एक चर्चा में रहा था अरोरा ऑफ सी, ये काफ़ी चर्चा में रहा है, तो ये भी देख लेना क्या कारण क्या घटना घटी थी यहाँ पे, इसको आप देख सकते हो, ठीक है। ये जो नमक फ्लैट्स हैं ये भी चर्चा में रहे थे, कहाँ पे, बोलविया में चर्चा में रहे थे, काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैले हुए हैं। ये भी नमक फ्लैट्स क्या होते हैं तो ये दिया गया पूरा, ठीक है। आगे देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट हो तो आपको मैं बताता हूँ कि आपको कैसे देखना है। जैसे इनका इनका जब सर्वेक्षण कर रहे थे पक्षियों का इनका, तो जैसे तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक में भी क्या किया था, जो गिद्ध है उनका गणना देखी गई थी, तो ये कहाँ कहाँ पाए गए, फिर से वो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व से लेकर सत्यमंगलम हम ऊपर देख चुके हैं, वो चर्चा में रहा था, ठीक है। अलग अलग गिद्ध की प्रजातियाँ हैं, कई बार ऐसे आ जाते हैं, ठीक है, गिद्ध का नाम नहीं होगा लेकिन कोई प्रजाति का नाम दे देंगे वो, तो फिर वहाँ पर दिक्कत हो जाएगी, मछली था, पक्षी था, गिद्ध था, क्या था वो, ठीक है। और साथ में अपनी मैपिंग तो है ही आपके साथ, जो जो चीज़ें चर्चा में रही है। देखो ये सीडीएस में आया था, मैंने कहा था ना आपको ये क्वेश्चन आएंगे, ये पहले पढ़ाया था 22 मार्च को जब हम हिंदू पढ़ रहे थे उसमें पढ़ा दिया था आपको। ये आ सकते हैं मिलान वाले में, दिवस जो होते हैं, विश्व जल दिवस, मृदा दिवस, मातृ दिवस, वेटलैंड दिवस, ये सब देख के चलना, इनकी थीम देखना, थीम वाले क्वेश्चन बनेंगे। अब सीडीएस में वैसा पूछा तो अपनी यूपीएससी में पूछेगा, इनकी थीम, थीम मिलान करने वाला आ जाएगा, थीम देख के चलना है, ठीक है। आगे देखते हैं, जैसे जो प्रदूषण की हम बात करें तो यहाँ पे ध्वनि प्रदूषण का क्वेश्चन है, जिससे जीव जंतुओं को काफ़ी नुकसान होता है, उसकी डिटेल यहाँ पे बताई गई है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखना, जैसे यहाँ पे सिंपल सी फोटो है, लेकिन यहाँ पे ये देखना कि ये आ सकता है वडला वेटलैंड कहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे देखना, यहाँ पे ग्रेटर फ्लेमिंगो, जो पिंक ग्रेटर फ्लेमिंगो अहमदाबाद से यहाँ पे है, तो ये वडला वेटलैंड आ सकता है। यहाँ पे कौन सा ग्रेटर फ्लेमिंगो पाया जाता है, यहाँ पे देख लो पिंक कलर का दिखाई दे रहा होगा आपको ना, तो ऐसे सिंपल वाले आ, आ सकते हैं, ये न्यूज़पेपर में चर्चा में रहे थे। इसी तरह जैसे बहुत सारे पक्षियों की प्रजातियां हैं जो इस साल काफ़ी गणना की गई थी, ये गणना कौन करवाता है, ग्रेट बैकयार्ड जो बर्ड काउंट है ये गणना कौन करवाता है, इसकी डिटेल भी दी गई है पूरी एकदम, ठीक है। कौन कौन सी संस्था इसमें शामिल थी, यहाँ पे देखना पूरी डिटेल आपको ऑर्गेनाइजेशन इनका सबका आपको मिल जाएगा। ई बर्ड क्या है, इनके क्वेश्चन आते हैं ऐसे संस्थाओं के, ठीक है। साइलेंट वैली में पक्षियों की गणना की गई थी, एक साथ हुआ था ये कार्यक्रम, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से पक्षी पाए गए थे, ये देखो अलग अलग पक्षी है, ये फोटो और पक्षियों के नाम देख लेना, <laughs> ठीक है, क्योंकि ऊपर मैंने बता दिया है कि किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं, सिंपल सिंपल आए कि कौन सा इनमें पक्षी है नहीं है, बार बार वही क्वेश्चन आए हैं।
इन, इनकी लोकेशन आप देख ले लेना, ठीक है। जैव विविधता का चैंपियन कैसे बन सकता है, ये बड़ा आर्टिकल है। ये लास्ट में थोड़ा सा क्या वैल्यू एडिशन मैंने जो जो मेरे नोट्स में शामिल था, मैं चाहता हूँ कि आप इनको एक बार एक नज़र बार इनको देख लो नज़र से, ठीक है। जैसे हाल ही में इनके असम के जो गेंडे हैं इनका क्या क्या देखा गया था, यहाँ पे गणना में पाए गए, काफ़ी मतलब सुधार देखा गया यहाँ पे। तो यहाँ पे कहाँ पाए जाते हैं, कौन सी कैटेगरी में, वो आप इसको देख लेना फाइल को, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क देखना है, कौन सी नदी है, कहाँ पर कौन कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं वो देखना है, इसका पूरी डिटेल देख लेनी है, ठीक है। जैसे एक बार ये क्वेश्चन आया था 2014 की Prelims एग्जाम में, ये क्वेश्चन आया था कौन सा कि कहाँ पर किस राज्य में ये जीवित जड़ फूल पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन आया था। तो इससे हमें आगे बढ़ना है कि ये कौन सा पौधा है, ठीक है। मेघालय में तो है, दोबारा भी रिपीट हो सकता है। ये पौधा नाम क्या है इसका, पेड़ पौधे का, ठीक है, रबर फिग, फिकस इलास्टिका, ठीक है, इसका इस्तेमाल किया जाता है इसको बनाने में। तो ये द हिंदू में एक स्टोरी आई थी एक दिन, मेघालय में ये है, याद रखना। यहाँ पे देखो एक नाम भी दिया गया है, ओमकार रिवर, वैसे नहीं पूछेगा, ओमकार रिवर इतना ज़्यादा चर्चा में नहीं है, ठीक है, फिर भी पता नहीं आ जाए तो ठीक है, देख लेंगे। आगे देखते हैं। <clears throat> तो ये हमने देख लिया कौन सी जनजाति ये कार्य करती है वहाँ पे निर्माण, पुल निर्माण का कार्य। देखो ये ये आते हैं भाई कि कौन सी तितली कहाँ पे पाई जाती है, जीव जंतु ऐसे आते हैं। तो ये सफ़ेद गुच्छेदार साई तितली एक दुर्लभ प्रजाति केरल के कन्नूर में पाई गई है। तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ जाएंगे कि ये तितली कहाँ पे पाई गई, कौन से अभ्यारण्य में, सेंदूरनी। देखो ये चर्चा में मैंने आपको बताया था अगस्त्यमलई में यदि आपको सेंदूरनी पता होता <laughs> तो आप कर लेते इसको, ठीक है। 2017 में अगस्त्यमलई और 2018 में सेंदूरनी वन्यजीव अभ्यारण्य में इसको देखा गया था, ठीक है। तितली के क्वेश्चन पहले भी UPSC ने पूछे, तितली से बहुत प्यार है UPSC को, ठीक है। और जैसे भारतीय स्किमर जो देखना, ये पक्षी है स्किमर, ठीक है, स्किमर कंफर्म हो गया पक्षी है। और कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, इनके सब ये लोकेशन आपको देखने हैं। भारतीय स्किमर के बारे में सारी डिटेल आपको यहाँ मिल जाएगी, ये कहाँ पाया जाता है, कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य में, कोरिंगा कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। यहाँ पे और कौन कौन से जीव जंतु यहाँ पाए जाते हैं वो भी डिटेल आपको है। ऐसे ही जो जल पक्षी गणना है वो कब हुई थी, किसके द्वारा कंडक्ट की गई थी, ये डिटेल आप देखना, ठीक है। जैसे रेयर स्पीसीज यहाँ पे डक की जो स्पीसीज है यहाँ पे मणिपुर में, मणिपुर वैसे भी लोकटक झील आपने संगाई हिरण वगैरह में चर्चा में, वहाँ से क्वेश्चन पहले भी कई प्रकार के क्वेश्चन आए हैं, तो वो हमें देखना है, ठीक है। उल्लू, उल्लू की जो कुछ प्रजातियाँ हैं कहाँ पे, आंध्र प्रदेश शेषाचलम में देखी गई है। तो ये जो नया हैपनिंग था ऊपर से हमने देखा, जो चीज़ें क्वेश्चन के साथ ऐड नहीं की वो मैंने लास्ट में ऐड कर दी है, तो वो देख लेना है, ठीक। कौन कौन सी उल्लू नई प्रजातियाँ पाई गई है, ठीक है, लोकेशन आपके काम आएगा, ये भी ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कुछ इंपॉर्टेंट और तो मैं आपको बताता हूँ कि ये वेरी इंपॉर्टेंट है जिनको आपको देखना है, ठीक है। लोकेशन के साथ साथ इनको अध्ययन करना है। जैसे भारत में डायनासोर के कुछ जीवाश्म देखे गए थे नर्मदा घाटी में, ठीक है, इसकी लोकेशन आप देख लेना। ये शब्दावली चर्चा में आ सकती है, टाइटनोरोस क्या है, ठीक है, इसके अवशेष यहाँ पे देखे गए थे जीवाश्म, ठीक है, एमपी में देखे गए थे। जैसे एक, एक क्वेश्चन आया था पहले तितली, तितली के बारे में, तो एक क्वेश्चन नई तितली आई है नोबल की हेलन, ये क्या है, कहाँ पाई गई थी, देखो आराम से, बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई दे रही है, ठीक है।
नामदफा राष्ट्रीय उद्यान में उधर उस तरफ देखा गया था इसको। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, क्या इसकी डिटेल है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, बहुत सारी डिटेल अब आपको देख लेना आप लास्ट में। 200 पेज है इसमें टोटल, ठीक है, मैंने ऐड कर दिए हैं। तो ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं कि अब मेरे में भी क्षमता नहीं है। जैसे केकड़ा है, केकड़े की नई प्रजाति पाई गई थी, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे new crab species found Tamil Nadu, इसका नाम, ये नाम देख लेना, एस्टुराइन क्रेब, ठीक है, फोटो देख लेना यहाँ पे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पे ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई थी, कौन सा मंत्रालय, क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से। तो इस प्रकार हमारा क्या हुआ, ये लेसन एंड करते हैं हम, ठीक है। आशा करता हूँ ये लेसन आपको पसंद आया होगा। और थीम हमने पकड़ लिया कि इन्वायरमेंट में जो 5-7 थीम है उनको पकड़ के रखो, बार बार रिवीजन करते रहो। और वीडियो अच्छा लगा तो आप दोस्तों तक शेयर करो कि अच्छी क्वालिटी की वीडियो आपको मिल रहे हैं, वो भी फ्री में। और ये पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड करोगे, अपने टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करोगे। और अपनी वेबसाइट पे विजिट करना जहाँ पे आपको प्री के एमसीक्यू और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, पीवाईक्यू यहाँ पे मिलेगा आपको। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक पहुँचने के लिए। यदि यहाँ तक आप पहुँचे हो, कमेंट करके जरूर बताना कि आप लास्ट तक पहुँचे हो, और मज़ा आएगा देखना। आप यदि आप में इतना धैर्य है, पेशेंस है, तो एग्जाम निकालना आपके लिए बहुत आसान है।